नमस्कार मंडळी, कसे आहात सर्व? I hope सर्व मजेतच असणार. आणि त्यासोबत माझा नेहमीचा आपुलकीचा प्रश्न तो म्हणजे अभ्यास करताना बच्चा लोग पढ़ाई कर रहे हो नहीं? तो मैं मर्लिन बेकर आपका Biology टीचर स्वागत करता हूं इंडिया के मोस्ट अमेजिंग प्लेटफॉर्म यानी कि फिजिक्स वाला पर. और उसी के साथ मैं तहे दिल से आप सभी का, सभी का, सभी का बड़े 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 दिल से मैं आप सभी का स्वागत करता हूं अपने प्यारे से बैच यानी कि यथार्थ बैच में. तो बच्चा लोग, आज मैं आपको एक बात बताने जा रहा हूं कि आज का होने वाला है हमारा यथार्थ का जो Biology का पूरा सिलेबस है उसका आज का लास्ट लेक्चर होने वाला है, ठीक है। सो, अभी तक आपका बहुत सपोर्ट मिला, आगे भी सपोर्ट मिलेगा. सपोर्ट की क्या बात है भाई, ऐसे पढ़ाई करेंगे, इतने धुआंधार तरीके से पढ़ाई करेंगे कि क्या ही बताए, ठीक है। तो चलिए, आज का लास्ट लेक्चर होने वाला है. इसका मतलब ये नहीं है कि अभी हम आपका साथ छोड़ देंगे, इसके आगे भी बहुत सारे धमाकेदार आपके लिए वीडियोस आते रहेंगे, उसमें हम आपको बराबर से पढ़ाते रहेंगे, ठीक है। तो बच्चा लोग चलिए, आज का हम लेक्चर नंबर जो है हमारा lecture number 6 of introduction to biotechnology start करते हैं. जल्दी से खत्म करते हैं, जल्दी से आपको पढ़ना है. और मुझे पता है कि कॉन्सेप्ट क्लियर करते हुए आप पढ़ रहे हो, रट्टेबाजी कोई नहीं मारेगा, बायो में रट्टेबाजी बिल्कुल भी नहीं चलेगी, ठीक है। तो बच्चा लोग, वो स्टार्ट करने से पहले मैं आज ये बता दूंगा कि पिछले लेक्चर में हमने क्या देखा था. तो पिछले लेक्चर में हमने Biotechnology देखा था, ठीक है। टोटीपोटेंट सेल होते हैं, किस तरह हमने वो टोटीपोटेंट सेल को Biotechnology के हेल्प से हमने टिश्यू कल्चर परफॉर्म करा था. T two, T, uh, sorry, T two नहीं था भाई, टिश्यू था, ओके। तो ये टोटीपोटेंट सेल क्या होते हैं? ऐसे सेल जो कंप्लीट एक न्यू ऑर्गेनिज्म दे दे या फिर न्यू ऑर्गन दे दे. समझ लो ये एक सेल है, तो ये सेल के पास एबिलिटी है कि ये कंप्लीट एक जो है, ये कंप्लीट पूरा का पूरा जो है यहां पर ये न्यू ऑर्गन बना दे. अरे भाई ये क्या कर दिया हमने, ठीक है, ये क्या कर दे, ये पूरा का पूरा एक न्यू ऑर्गन तैयार कर दे. फॉर एग्जांपल ये किडनी, ठीक है, ये कंप्लीटली न्यू ऑर्गन तैयार कर दे, या फिर ऐसे सेल इनके पास जो कैपेबिलिटी है इसके वजह से ये पूरा का पूरा एक न्यू ऑर्गेनिज्म तैयार कर दे. तो ये इन सेल को कहा जाता है टोटीपोटेंट सेल. फिर उसके बाद हमने देखा था कि प्लांट्स के अंदर टिश्यू कल्चर किस तरह से किया जाता है, बराबर है, टिश्यू कल्चर किस तरह से किया जाता है. उसमें हमने देखा था कि पहले सोर्स ऑफ प्लांट होगा, ठीक है, प्लांट सोर्स होगा, उसका फिर हम क्या लेंगे, उसमें से कुछ तो भी टिश्यू लेंगे. टिश्यू को हम क्या करेंगे, प्राइमरी ट्रीटमेंट. प्राइमरी ट्रीटमेंट करने के बाद वो जो टिश्यू हो गए वो या सेल हो गए वो क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे, मल्टीप्लीकेशन करेंगे, उसको हम कहेंगे रिप्रोडक्शन, ठीक है. फिर उसके ऊपर हम अगर पर्टिकुलर हार्मोन डाल दे तो उसके वजह से क्या होगा, उनके अंदर रूट आ जाएंगे, उसके अंदर शूट आ जाएंगे, ठीक है. ये होने के बाद उनको क्या करेंगे हम, उसको हम वॉश कर देंगे, जिसको हम कहेंगे प्राइमरी हार्डनिंग. और प्राइमरी हार्डनिंग करने के बाद जो सेल्स, जो हमारा जो प्लांट है, प्लांट को हम क्या करेंगे, यहां पर दूसरे लिक्विड मीडियम में हम डाल देंगे और उनको हम शिफ्ट कर देंगे नर्सरी में, ठीक है. उसके बाद हम क्या करेंगे कि उनको निकालेंगे, या जहां पर मतलब ये छोटे छोटे पॉट्स होते हैं, उन पॉट्स के अंदर मिट्टी के अंदर उसको भर के हम रख देंगे और फिर हमारे हो जाएंगे छोटे छोटे प्लांट्स तैयार और उस प्लांट को हम बाहर जाकर लगा देंगे। तो इस तरह से हमने क्या किया था, टिश्यू कल्चर परफॉर्म किया था। पिछले लेक्चर में हम सारी की सारी चीजें ये देखे थे। तो इस लेक्चर में क्या देखने वाले हैं गुरुजी, तो भाई जो बच गया है वही आज हम डिस्कस करेंगे। Change in agriculture due to biotechnology. So agriculture में biotechnology का किस तरह से इस्तेमाल करके हमने क्या क्या करा वो हम देखेंगे, ठीक है। उसके बाद application of biotechnology in floriculture, nursery and forestry. Floriculture मतलब क्या, मतलब जो हमने देखते हैं ना कि रोड के साइड मस्त छोटे छोटे जो फ्लावर्स होते हैं वो बेचने के लिए होते हैं, फ्लावर के प्लांट्स होते, फ्लावर नहीं, फ्लावर के प्लांट्स बेचने के होते हैं। तो वो क्या कहां से बनते हैं, वो एक पर्टिकुलर जगह पे बनते हैं जहां पर ये पूरे के पूरे फ्लावर के प्लांट्स को कल्टीवेट किया जाता है, उसको हम कहते हैं फ्लोरिकल्चर, ठीक है, उसको हम क्या कहते हैं फ्लोरिकल्चर। तो फ्लोरिकल्चर में किस तरह से हेल्प हुआ वो हम देखेंगे। उसके बाद हम एग्री टूरिज्म देखे थे। एग्री टूरिज्म तो क्या ये एग्री मतलब तो पता है खेत वेत होता है, तो टूरिज्म मतलब क्या, खेत में घूमने जाना या क्या करना, वो हम देखेंगे, ठीक है। एग्री टूरिज्म मतलब, मतलब क्या होता है। त्यानंतर आपण बघणार आहोत ॲग्रो कॉम्प्लिमेंटरी ऑक्युपेशन्स, ठीक आहे। तर ॲग्रो कॉम्प्लिमेंटरी ऑक्युपेशन मध्ये काय होतो, ॲनिमल हजबंडरी येते, पोल्ट्री येते, सेरिकल्चर येते, या तिन्ही पण गोष्टी आज आपण याच्यामध्ये डिस्कस करणार आहोत, ठीक है। एवढी गोष्ट क्लियर। तो चलिए भाई ज्यादा इंतजार नहीं करवाते आपसे और जल्दी से इस लेक्चर को स्टार्ट कर देते हैं, ठीक है। सो सबसे पहले जो टॉपिक आता है वो ये है कि changes in agriculture due to biotechnology. तो biotechnology का कौन सा इस्तेमाल हुआ, biotechnology का किस तरह से इस्तेमाल हुआ जिसके वजह से agriculture में बहुत कुछ तो भी रिवॉल्यूशन आ, आ गया है, ठीक है। बायो मतलब जो agriculture चलता है ना उसमें बहुत बड़ा रिवॉल्यूशन आ गया है। अब ये किसके वजह से हुआ, कैसे हुआ, वो देखेंगे। तो मैं कुछ यहां पर एक्स्ट्रा का कुछ नहीं, जो आपके किताब में पॉइंट्स दिए गए हैं उन्हीं पॉइंट्स को मैं आज डिस्कस करूंगा, लेकिन अच्छे से डिस्कस करेंगे, ठीक है, ताकि आपके दिमाग में वो पूरा तरह, पूरी तरीके से सेट हो जाए, ठीक है। तो very first point is that genetically modified crop, that is GM crop. Good morning नहीं है ये, ये क्या है, ये है जीएम क्रॉप, यानी कि genetically modified crop are being produced by introducing change in the DNA of natural crop. देखो भाई, तो हमने क्या ले लिया, हमने क्या ले लिया भाई, ये ले लिया हमने क्या, टोमेटो। अरे टोमेटो को तो रेड दिखा दो सर, ये क्या कर रहे हो, इतनी तो ना इंसाफी मत करो, ठीक है। तो ये ले लिया हमने टोमेटो बच्चा लोग, ये हमने ले लिया टोमेटो, ठीक है, और ये हमने ले लिया यहां पर पोटैटो, ठीक है, ये ले लिया हमने यहां पर पोटैटो, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया, समझ में आ रहा है, इतनी बात समझ में आ रही है। ये है टोमेटो, ओके, और ये क्या है भाई, ये है पोटैटो।
ठीक है। अब टोमेटो, अब हमने क्या कर दिया, हमने यहां पर एक कुछ भी काम कर दिया कि टोमेटो के अंदर उसके कुछ तो भी जेनेटिक मेकअप होगा, उसके अंदर जेनेटिक मटेरियल होगा, पोटैटो के अंदर उसका कुछ तो भी अलग से जेनेटिक मटेरियल होगा। तो हमने क्या कर दिया, biotechnology के हेल्प से हमने इन दोनों को जो है मिक्स कर दिया, हमने इन दोनों को मिक्स कर दिया। तो एज सच हाँ, हम जानते हैं कि हमें पता है कि टोमेटो जब लगते हैं तो प्लांट के ऊपरी साइड पर लगते हैं, मतलब ग्राउंड से ऊपर। लेकिन जो पोटैटो लगता है, पोटैटो कहां पे लगता है, ग्राउंड से नीचे लगता है। तो क्यों ना मैं इस टोमेटो और पोटैटो को साथ में कर दूं, टोमेटो का प्लांट और पोटैटो के प्लांट को biotechnology के हेल्प से मैं साथ में कर दूं, उनका जो डीएनए है उस डीएनए को मिला दूं, तो कुछ तो भी मुझे नया प्लांट मिलेगा। वो कैसे मिलेगा, वो मिलेगा हमें पोमैटो। क्या मिलेगा बच्चा लोग, वो हमें मिलेगा पोमैटो। तो पोमैटो कैसे होगा, एज सच मैं बस एक कॉन्सेप्ट ड्रॉ कर रहा हूं, ठीक है। ये हो गया पोमैटो, ऊपर का सरफेस, ठीक है, ये हो गया पोमैटो, और इसके अंदर क्या आ जाएगा, इस ये सॉरी ये हो गया पोटैटो, और इसके अंदर क्या आ जाएगा, ये पूरा का पूरा पोमैटो, सॉरी टोमेटो का जो है यहां पर अंदर की तरफ आ जाएगा, ठीक है। तो ऐसा कुछ तो भी फ्रूट बनेगा। या फिर जो प्लांट बनेगा वो प्लांट कैसे बनेगा बच्चा, ये देखो, ऐसा प्लांट, एक ही प्लांट के अंदर क्या आ रहा है, ऊपर की तरफ टोमेटो लग रहे हैं और नीचे की तरफ क्या लग रहे हैं, पोटैटो लग रहे हैं। तो है ना कितनी अच्छी बात कि एक ही प्लांट में हमें दो टाइप के फल मिल रहे हैं। कौन से कौन से, एक मिल रहा है हमें टोमेटो और दूसरा क्या मिल रहा है हमें यहां पर मिल रहा है वो होगा potato. This is all just possible because of just biotechnology. तो biotechnology का हेल्प करके हमने ये सारी की सारी चीजें यहां पर परफॉर्म कर दी है, ठीक है। अब देखो यहां पर क्या हो रहा है, genetically modified क्रॉप, तो इसको हम क्या कहेंगे, genetically modified क्रॉप, ठीक है, are being produced by introducing change in DNA. तो ये, ये जो डीएनए था इसका और इसका कुछ तो भी हमने क्या कर दिया, उसमें थोड़ा सा चेंज कर दिया, उसमें क्या कर दिया, चेंज कर दिया। या फिर समझ, समझ लो ये तो, ये जो, अ, टोमेटो का प्लांट था, ओरिजिनल टोमेटो का प्लांट, उसमें उसका जो जेनेटिक मेकअप था वहां पर क्या आ रहा था, रेड कलर का टोमेटो आ रहा था। लेकिन हमने क्या कर दिया, यहां पर पिंक, पिंक कलर, अ, मतलब पिंक कलर तैयार करने वाला जीन को हमने उस टोमेटो के प्लांट में डाल दिया। तो अब ये टोमेटो का प्लांट कैसे, अ, टोमेटो प्रोड्यूस करेगा, वो करेगा pink, pink in colour, Barbie वाला, बार्बी वाला जो था ना वो कलर, वो पिंक कलर का वो टोमेटो निकलने आएगा। तो मुझे बताओ ये पॉसिबल क्यों हुआ, क्योंकि हमने जो ओरिजिनल प्लांट था उस ओरिजिनल प्लांट के अंदर, उसके अंदर, उसके भीतर कुछ ना कुछ तो भी डीएनए में गड़बड़ी मचा दी, कुछ तो भी पिंक कलर प्रोड्यूस करने वाला डीएनए हमने उसके अंदर डाल दिया। तो इसकी वजह से क्या हो जाएगा, जो हमारा टोमेटो था वो कैसे हो जाएगा, एक तो पिंक कलर का दिखने लगेगा।
ठीक है, अब देखो बच्चा लोग, ठीक है, normally such varieties are not found in the nature. तो हमने जो genetically modified जो प्लांट निकाला, फॉर एग्जांपल दे दिस प्लांट, ठीक है, इसको टोमेटो और पोटैटो लग रहे, पोमैटो, ये क्या हो जाएगा, पोमैटो। तो ये पोमैटो वाला जो प्लांट है ये नेचुरली हमें मिलता नहीं है, ये मिला कैसे हमें, हमने जेनेटिकली उसमें कुछ तो भी चेंजेस करे हैं। इतनी बात सबको क्लियर है, ठीक है। So normally such varieties are not found in the nature, thus new variety are produced artificially. तो हमने क्या किया, खुद से हमने हाथों से उनका जेनेटिक मेकअप चेंज कर दिया, मतलब क्या किया दिया हमने, आर्टिफिशियली उनमें चेंजेस कर दिए, ठीक है। Different useful characters are introduced in such varieties. Different useful character मतलब क्या, जैसे समझ लो पहले मार्केट में रेड कलर का टोमेटो आता था, लेकिन लड़कियां बोलने लगी ना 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 ना, मुझे ये रेड कलर नहीं चाहिए, मुझे क्या चाहिए, पिंक कलर वाला टोमेटो चाहिए। तो हमने क्या कर दिया, पिंक कलर वाला वो जीन लिया, उस टोमेटो के अंदर डाल दिया। तो ये जब टोमेटो के प्लांट के अंदर डाल दिया तो टोमेटो का प्लांट क्या करने लगा, पिंक कलर का जो है यहां पर टोमेटो तैयार करने लग गया। लड़कियां बोली हाय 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 हाय, यही तो मुझे चाहिए था, यही तो मैं खाऊंगी। और वहां पर क्या हो गया, एक नया कैरेक्टर वहां पर इंट्रोड्यूस हो गया। ये जस्ट पॉसिबल क्यों हुआ, क्योंकि biotechnology यहां पर वर्क कर रही है अपना बराबर से। फर्स्ट पॉइंट क्लियर हो गया, ओके। उसके बाद ability to withstand environmental stresses, some naturally occurring varieties can not withstand, ठीक है, environmental stresses like frequently changing temperature, wet and dry feminine, changing climate, ठीक है, उसके बाद एक्सेट्रा एक्सेट्रा। तो हम देखते हैं कि नेचुरली जो प्लांट्स है उनके अंदर एक एबिलिटी नहीं होती है। वो एबिलिटी कैसे, कि हमें पता है कि कभी-कभी बरसात बहुत ज्यादा हो जाती है, ठीक है, बरसात बहुत ज्यादा हो जाती है, तो इसके वजह से क्या होता है कि पूरे जमीन के अंदर पानी पानी पानी, जमीन के ऊपर भी पानी पानी पानी, और जो हमारे जो प्लांट्स उसके ऊपर उग रहे थे, वहां पर जो ऊपर से आ रहे थे प्लांट जमीन से ऊपर आ रहे थे, तो इतना ज्यादा पानी होने के वजह से वो क्या हो जाएंगे, सड़ जाएंगे, वो मर जाएंगे। या फिर समझ लो बरसात के मौसम में तन्हाई के आलम में बादल बरसे ही नहीं और बादल बरसे ही नहीं, ठीक है, तो इसके वजह से क्या हो जाएगा, पानी जो है वो गिरेगा नहीं, बरसात होगी नहीं, और बरसात जब होगी नहीं तो प्लांट को ग्रोथ करने के लिए जितना पानी चाहिए था वो प्लांट को मिलेगा नहीं, तो इसके वजह से क्या हो जाएगा, प्लांट मर जाएगा, प्लांट मर जाएगा। या फिर समझ लो फुल बरसात चल रही है, बरसात चल रही है, लेकिन ऊपर से धूप आ गई, नीचे से ठंडी ऊपर से धूप, नीचे से ठंडी ऊपर से धूप, तो भाई वो, वो बावला हो जाएगा ना, कौन, हमारा प्लांट। तो ऐसे कंडीशंस में जो हमारा जो नेचुरल, नेचुरली ग्रोइंग प्लांट है वो मिल, मतलब क्या कर सकता है, वो खुद को बचा नहीं सकता है ऐसे चेंजिंग environment पे। लेकिन जो जेनेटिक, genetically modified जो क्रॉप हो गए, जीएम क्रॉप हो गए, उनके अंदर वो एबिलिटी होगी कि वो कम नेचुरल रिसोर्सेज में भी क्या कर सके, सस्टेन कर सके। फॉर एग्जाम्पल ये देखो, ये प्लांट समझ लो genetically modified प्लांट है, यहां पर देखो कुछ भी पानी नहीं है, फिर भी ये प्लांट ग्रो हो रहा है, फिर भी ये प्लांट ग्रो हो रहा है। तो ये पॉसिबल क्यों हुआ? क्योंकि इसके अंदर ऐसे कुछ भी जीन्स डाले गए जो कि इसके अंदर एक एबिलिटी प्रोवाइड करेंगे, इसके अंदर वो एबिलिटी लेके आएंगे कि भाई कम भी पानी होना तब भी तो जी सकता है, बराबर है। तो ऐसे ये जेनेटिकल मॉडिफिकेशन क्यों हो पाए? Biotechnology के वजह से। इसकी वजह से देखो, अगर समझ लो बहुत ज्यादा बरसात भी आ गई, बहुत ज्यादा बाढ़ आ गई, फिर भी genetically modified क्रॉप है तो वो आराम से जी पाएगा। समझ लो बरसात नहीं भी हुई तो भी कम पानी में क्या करेगा, ये सस्टेन कर पाएगा। बहुत ज्यादा धूप होगी, बहुत ज्यादा ठंड हो गई तो भी ये प्लांट क्या कर पाएंगे, खुद को टिका रखेंगे। समझ में आ रहा है ये क्यों पॉसिबल हुआ? जस्ट because of biotechnology, ठीक है। ओके <clears throat> ओके, यहां पर क्या है, climatic change etcetera. However GM crop मतलब क्या, genetically modified crop can grow in any such adverse condition. तो ये हमने चीज यहां पर देख ली, ठीक है। The next point is that क्या बोला गया है, as GM crop are resistant to the insect pest, pathogen, chemical, weedicide etcetera, the use of the harmful chemical likes pesticides can be avoid. अब देखो बेटा, ये है हमारा कॉटन का प्लांट, ठीक है, ये है हमारा कॉटन का प्लांट। लेकिन कॉटन के प्लांट को तंग करने के लिए उसके ऊपर एक पेस्ट आके बैठता है। पेस्ट मतलब कौन सा, ऐसा एक आध इंसेक्ट होगा जो प्लांट को पूरी तरह से खा जाएगा, प्लांट को जो है वहां पर हार्म पहुंचाएगा, ठीक है, तो उसको हम कहते हैं पेस्ट। तो यहां पर देखो, यहां पर हमें पता है कि ये जो यहां पर जो कॉटन बन रहा है ना, कॉटन एक इनक्लोज फॉर्म में बनता है। यहां पर एक बर्ड होता है, बर्ड, ठीक है, उसको हम कहते हैं बॉल, ठीक है, उसको हम कहते हैं बॉल। और बॉल के अंदर क्या बनता है, हमारा कॉटन बनता है। लेकिन अब ये बॉल नॉर्मल है तो सही है, इसके अंदर कॉटन भी बनेगा, लेकिन समझ लो इसको किसी कीड़े ने जो है यहां पर छेद कर दिया और इस बॉल को खत्म कर दिया, इस बॉल को खराब कर दिया, तो मुझे बताओ कॉटन मिलेगा सही से? नहीं मिलेगा। सही बात है, कॉटन मिलेगा क्या सही से? नहीं मिलेगा। तो बेचारा जो किसान है हमारा दादूस, उस दादूस का क्या हो जाएगा, नुकसान हो जाएगा, ठीक है। वो नुकसान से बचाने के लिए क्या करेंगे, अब देखो, अब देखो क्या होता है। यहां पर मैं एक कॉन्सेप्ट बताने जा रहा हूं, ओके ठीक है। अब यहां पर यह है पैथोजन, ये है, समझ लो पैथोजन नहीं, ये है हमारे पास एक बैक्टीरिया, ठीक है, ये हमारे पास क्या है, एक बैक्टीरिया, ठीक है, okay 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 okay, ये बैक्टीरिया है, ओके। और यहां पर ये, ये कॉटन प्लांट को खाने वाला यहां पर ये क्या है, ये कीड़ा है, ठीक है। अब ये कीड़ा, ये, ये जो बैक्टीरिया है, बैक्टीरिया क्या कर रहा है, बैक्टीरिया जो है यहां पर कुछ ना कुछ तो भी केमिकल रिलीज कर रहा है, यहां पर कुछ ना कुछ तो भी एक केमिकल रिलीज कर रहा है, ठीक है। अब ये केमिकल जो है, ये केमिकल खाने के वजह से, ये केमिकल के अगर कांटेक्ट में ये जो कीड़ा आ जाए तो ये कीड़े के जो है एलिमेंट्री कैनाल, जो डाइजेस्टिव सिस्टम में पूरी की पूरी फट जाती है, ये कीड़ा मर जाएगा।
किसके वजह से? ये बैक्टीरिया है, बैक्टीरिया ने क्या कर दिया, कुछ तो भी केमिकल टॉक्सिन रिलीज किया और टॉक्सिन का, टॉक्सिन के कांटेक्ट में आते ही ये क्या हो जाता है, टॉक्सिन जैसे इसके बॉडी में चला गया, इस कीड़े के बॉडी में चला गया, तो ये कीड़ा क्या हो जाता है, मर जाता है। ठीक है, ये कीड़ा क्या हो जाता है, मर जाता है। तो हमें इतनी, इतनी सी बात पता है कि ये जो कीड़ा है, सॉरी ये जो टॉक्सिन है, ये व्हाइट व्हाइट कलर का टॉक्सिन दिख रहा है, तो ये टॉक्सिन जो है इस बैक्टीरिया के अंदर किसी जीन ने बनाया होगा, किसी डीएनए ने बनाया होगा। तो क्यों ना मैं ये डीएनए बाहर निकाल लूं, मैं ये डीएनए बाहर निकाल लूं। इस डीएनए को जो है मैं अपना जो ये कॉटन का प्लांट है ना, समझ लो यहां पर क्या है भाई, ये कॉटन का प्लांट है, समझ लो ये कॉटन का प्लांट है, ठीक है, ये कॉटन का प्लांट है, समझ रहे हो, ओके। यहां पर क्या है, ये कॉटन का प्लांट है। अब मैं पूरी डायग्राम नहीं निकाल रहा, ठीक है, समझ लो ये कॉटन का प्लांट है। इस कॉटन के प्लांट को बेचारा, ये जो बेचारा नहीं, ये हरामखोर जो ये कीड़ा था ये पहले खा जाता था, उसका जो बॉल था उसको वो डिस्ट्रॉय कर देता था। तो क्यों ना ये बैक्टीरिया जो ये टॉक्सिन रिलीज कर रहा है, यहां पर व्हाइट व्हाइट कलर का टॉक्सिन रिलीज कर रहा है, ये बनेगा कैसे? क्योंकि बैक्टीरिया के अंदर एक डीएनए है, ये एक जीन है, ये जीन क्या कर रहा है, ये टॉक्सिन पूरा बना रहा है। तो क्यों ना मैं इस डीएनए को बाहर निकाल लूं। लो भाई बाहर निकाल लिया। अब इस डीएनए को मैं इस प्लांट के अंदर ट्रांसफर कर दूं, ये प्लांट के अंदर ट्रांसफर कर दूं। अब मुझे बताओ, जो बैक्टीरिया इस डीएनए के वजह से टॉक्सिन बना रहा था और वो टॉक्सिन खा के ये एक जो कीड़ा है वो मर रहा था, तो इस सीधा डीएनए को मैंने जब इस प्लांट में डाल दिया तो प्लांट क्या करेगा, प्लांट के अंदर तो वो डीएनए आ गया, तो प्लांट क्या करेगा, प्लांट खुद ही टॉक्सिन बनाना शुरू कर देगा। तो प्लांट खुद की ही टॉक्सिन बनाना शुरू कर देगा। तो ये टॉक्सिन जो है पूरा इस प्लांट के अंदर फैला होगा, ठीक है, ये केमिकल जो है, ठीक है। और जब ये कीड़ा जो है इसको खाने आ जाएगा, देखो यहां पर ये कीड़ा आ गया इसको खाने, ये कीड़ा क्या करेगा, जैसे एक बाइट लेगा, आप कहते हो ना भाई पिझ्झा की एक बाइट दे दे, ठीक है, एक, एक आपण काय म्हणतो याला, घास दे, घास दे आपण, ठीक आहे। जसं एक त्याने काय केलं, त्यांनी या किड्यानी या फक्त पानाला फक्त असा चावा घेतला, तो काय होणार, पूर्णच्या पूर्ण या टॉक्सिन जो आहे या किड्याच्या आतमध्ये चालला जाईल आणि किडा काय होणार, जागेवरच ठा। सो ये पूरी की पूरी प्रोसेस जो है ये पॉसिबल किस तरह से हुई? बैक्टीरिया के अंदर जो डीएनए था वो हमने निकालकर प्लांट के अंदर डाला, ये पॉसिबल कैसे हुआ? ये पूरा का पूरा जो प्रोसेस पॉसिबल हुआ ये हुआ अपना biotechnology की वजह से। और इसके वजह से क्या हो गया, ये प्लांट के अंदर पेस्ट के खिलाफ जो है रेजिस्टन्स आ गया, बरोबर आहे। हा पेस्टच्या अगेन्स्ट काय आला, याच्यामध्ये स्वतःमध्ये रेजिस्टन्स आलेला आहे। तर बघा, as GM crops are resistance to the insect pest, pathogen, pathogen म्हणजे काय, बाहेरचा कुठला तरी मटेरियल जो आपल्या बॉडीला काय करणार, इन्फेक्ट करणार, त्या प्लांटला काय करणार, इन्फेक्ट करणार, त्याला काय म्हणायचं, pathogen. Okay, Chemical weedicide etcetera. These use of harmful chemical like pesticide can be avoid. So पहले क्या करते थे, वो कीड़ा रोज रोज खा के आ, आके खा रहा था, तो हम क्या करते थे, जो हमारे दादूस भैया है वो क्या करते थे, हैंडपंप लेके जाते थे और पूरा का पूरा क्या करते थे, उसके ऊपर जो है केमिकल डाल देते थे उस पेस्ट को मारने के लिए। तो जो केमिकल था उसको हम क्या कहेंगे, पेस्टिसाइड। उस केमिकल को कहते हैं पेस्टिसाइड। तो पेस्टिसाइड दर हफ्ते दर हफ्ते हर हफ्ते उसको जाकर क्या करना पड़ता था, मतलब पेड़ों के ऊपर ऐसे मारना होता था, क्योंकि वो पेस्ट आके उसको मतलब वो केमिकल के कांटेक्ट में आके मर जाए। तो अब बताओ, अगर प्लांट खुद ही वो टॉक्सिन रिलीज कर रहा है तो पेस्टिसाइड की जरूरत है क्या? नहीं है। तो इसका मतलब क्या हो गया, जो पेस्टिसाइड करने का मारने का खर्चा था वो भी बच गया, और जो पेस्टिसाइड होते हैं ना वो नेचर के लिए हार्मफुल होते हैं, तो वो भी नहीं रहेंगे। ठीक है, तो एक तीर में दो निशान। Okay, due to use of the seed of GM crop there is a improvement in the nutritive value and a decrease in the loss of crop. तो बघा लॉस ऑफ क्रॉप का बरं होत आहे, कारण की जेनेटिकली मॉडिफिकेशन केला आणि त्याच्यामध्ये काय आलं, पेस्टचा काय आला, रेजिस्टन्स आला, बरोबर आहे. पेस्टचा काय झाला, पेस्टच्या अगेन्स्ट रेजिस्टन्स आला. त्यानंतर जेनेटिकली मॉडिफाईड जे क्रॉप असतात त्यांचे जे सीड्स असतात त्या सीडमध्ये काय असतं, न्यूट्रिटिव्ह व्हॅल्यू खूप जास्त असते. क्या होता है, उसके अंदर जो सीड्स होते हैं, सीड्स के अंदर न्यूट्रिटिव वैल्यू जो होती है वो बहुत ज्यादा होते हैं, विटामिन्स, प्रोटीन, मिनरल्स वो क्या हो गए, बहुत ज्यादा होते हैं। तो आपको कुछ कुछ एग्जाम्पल दिए गए हैं जीएम क्रॉप्स के। तो कौन से कौन से हैं, मेज, मेज में जो है वो है M O N मॉन eight, eight twenty, मॉन eight six three, अ, अ, एटी एट सिक्स थ्री, ठीक है, M O N eight ten, eight ten, M O N eight sixty three. Okay, potato में कौन सा है, एम्फ्लोरा। राइस में कौन सा है, गोल्डन राइस। तो ये इंपॉर्टेंट है, मैच द पेयर में आपको आ सकते हैं, तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उसके साथ सोयाबीन में कौन सा है, विस्टिव गोल्ड है। अ, टोमेटो में कौन सा है, वैशाली है। और कॉटन में कौन सा है, बीटी कॉटन, जो अभी हमने ये एग्जांपल देखा था, ठीक है। इसको कहते हैं बीटी कॉटन। क्यों? क्योंकि ये जो जीन है ये लिया जाता है बैसिलस थुरिंजिएंसिस बैक्टीरिया से, इसलिए इसको कहा जाता है बीटी कॉटन, ठीक है। तो ये हो गया हमारे बेनिफिट्स, ठीक है बच्चा। तो उसके बाद सेकंड टॉपिक आता है, वो है application of biotechnology in floriculture. Floriculture मतलब कौन सा भाई, हम जिसमें फ्लावर का कल्चर करते हैं, ठीक है, जिसमें फ्लावरिंग प्लांट, फ्लावरिंग प्लांट, ठीक है, फ्लावरिंग प्लांट का जिसमें कल्चर करते हैं उसको कहते हैं फ्लोरिकल्चर, ठीक है बच्चा लोग, ओके। उसके बाद नर्सरीज तो आपको पता है कि बहुत सारे नर्सरीज उसमें बहुत सारे अलग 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 डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के क्या होते हैं प्लांट्स वहां पर कल्चर किए जाते हैं, कल्टीवेट किए जाते हैं। उसके बाद आता है फॉरेस्ट्री, ठीक है, फॉरेस्ट्री, ओके। अब देखो nurseries are the site where the plants are grown. तो नर्सरी क्या होता है, एक बड़ा सा एरिया होता है, उसके ऊपर ऐसे शेड होता है, ठीक है, शेड या फिर समझ लो प्लास्टिक का कवरिंग होता है, और उसके अंदर क्या करते हैं, प्लांट को ग्रो करते हैं। क्यों? ताकि वहां पर हम प्रॉपर तरीके से पानी दे पाए, कोई बाहर से इंसेक्ट आकर उसको खा नहीं जाए, वो प्लांट को डिस्ट्रॉय ना करे, वो सारी की सारी जो फेवरेबल कंडीशन होती है प्लांट को ग्रो करने के लिए वो नर्सरी में हम प्रोवाइड करते हैं। ठीक है बच्चा लोग, इतनी बात सब क्लियर है। Nurseries are necessary for various purpose like growing gardens. तो हमने ये फ्लावर वाले जो प्लांट्स है वो क्या कर दिए, वहां पर लगा दिए। फ्लावर मतलब नर्सरी में हम क्या करते हैं, उसको कल्चर करते हैं, फ्लावरिंग प्लांट को बड़ा करते हैं, फिर वहां से निकालेंगे, मार्केट में लाएंगे और मार्केट से हम उसको बेच देंगे। तो फिर लोग क्या करेंगे, उसको उठाकर गार्डन में लगा देंगे। ठीक है, okay. So growing gardens on large scale. Afforestation, अब अफॉरेस्टेशन मतलब क्या होता है बच्चा, जिस किसी जगह पर पहले कभी भी जंगल नहीं था, देयर वर नो फॉरेस्ट, ठीक है, सो उस जगह पर हम क्या करेंगे, जंगल लगाने जाएंगे। पहले एक जंगल, पहले एक जमीन थी, उस जमीन पर एक भी पेड़ नहीं था, एक भी पेड़ नहीं था, वहां पर जंगल नहीं था। लेकिन हम क्या करेंगे, अभी वो जमीन तो खाली पड़ी है, तो क्यों ना environment को बचाया जाए। कैसे बचाएंगे, बाय प्लांटेशन। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, वहां पर प्लांट्स लेके जाएंगे, उस जमीन में लगाएंगे, वहां पर पानी वानी देते जाएंगे, उसको जो खत वत है वो बराबर से देते जाएंगे और वहां पर पूरा का पूरा वहां पर जंगल बन जाएगा। वैसे भी तो बंजर पड़ी थी जमीन, तो क्यों ना मैं उसका हरा भरा कर दूं। तो क्या करेंगे, अफॉरेस्टेशन। तो अफॉरेस्टेशन मतलब क्या होता है, ऐसी जमीन जिसके ऊपर पहले कभी भी फॉरेस्ट नहीं था, वहां पर हम जाकर क्या करेंगे, फॉरेस्ट बना देंगे। अब इसके बाद आता है रिफॉरेस्टेशन। अब रिफॉरेस्टेशन मतलब क्या, पहले बहुत बड़ा जंगल था, लेकिन लोगों ने क्या कर दिया, उनको घर मकान बनाना था, इसलिए उन्होंने पेड़ काट दिए। तो बेचारा जो पहले जंगल था वो क्या हो गया, पूरा का पूरा खत्म हो गया। अब हम क्या करेंगे, नए से पेड़ लेके जाएंगे, प्लांट लेके जाएंगे, वहां पर लगाएंगे और फिर से जंगल उगा देंगे। तो अफॉरेस्टेशन और रिफॉरेस्टेशन में फर्क क्या है? ओके, अफॉरेस्टेशन में क्या होता है, ऐसी जमीन पर हम फॉरेस्ट उगाएंगे जहां पर पहले कभी भी फॉरेस्ट नहीं था। रिफॉरेस्टेशन मतलब क्या होता है, ऐसे जमीन पर हम जंगल उगाएंगे, जंगल खड़ा करेंगे जहां पर पहले फॉरेस्ट था लेकिन उसको तोड़कर बंजर जमीन बना दिया था। इतनी बात समझ में आ गई? ओके, तो ये क्या करते हैं हम, प्लांट जो है नर्सरी में उगे हुए वहां पर हम जाकर लगा सकते हैं। अब बेनिफिट्स आते हैं biotechnology के। पहले तो हमने देख लिए genetically modified क्रॉप देख लिए, ठीक है, agriculture में किस तरह से था। अब देखेंगे biotechnology का use. Tissue culture can be used to grow those plants on the large scale which bear flower fruits of excellent quality. अब देखो, एक मैंगो का प्लांट है, ठीक है, एक मैंगो का प्लांट है, आंब्याचं झाड आहे आणि त्या आंब्याच्या झाडाला फक्त दहा वीस फळं येतात, ठीक आहे, पण त्यांचा जर नंबर बघितलं तर ते हजाराच्या संख्येमध्ये आहेत. पण एक दुसरा पण आंब्याचं झाड आहे, त्याच्या, त्याच्या झाडावर किती येतात, पाचशे फळं येतात, पाचशे आंबे येतात, पण त्याचे जर नंबर बघितले तुम्ही फक्त चार पाचच आहेत. सो आपल्याला काय पाहिजेत, आपण काय करणार, कुठले, आपण कुठल्या, अ, प्लांटला जास्त प्रिफर करणार, फक्त दहा फळ आंबे येणाऱ्या प्लांटला की मँगो प्लांटला की पाचशे फळ, पाचशे मँगो येणाऱ्या प्लांटला, कुणाला करणार? ऑब्वियस आहे सर, पाचशे ज्याला येतील त्यालाच आपण वरना। सो हमने क्या कर लिया, जो अच्छे क्वालिटी वाला प्लांट है उसको हमने ले लिया, ठीक है। अब देखो यहां पर फ्रूट आएंगे, वो फ्रूट टूटेगा, फिर वो प्लांट बनेगा, वो प्लांट फिर से उबा मतलब खड़ा हो जाएगा, बहुत टाइम लग जाएगा। तो क्यों ना मैं एक टेक्निक शॉर्टकट कर लूं। मैं क्या कर लिया, मैंने उस प्लांट से कुछ तो भी सेल ले लिए, उस सेल को मैंने टिश्यू कल्चर कर दिया, टिश्यू कल्चर करके वहां से नया नए प्लांट उगे, उगाए, मैंगो के छोटे छोटे प्लांट्स, फिर उन प्लांट्स को ले लिया और एक जगह पर मैंने उसको लगा दिया। तो ये टेक्निक फास्ट किसके वजह से हुई, फास्ट किसके वजह से हुई, by the with the help of tissue culture, ठीक है। टिश्यू कल्चर, कल्चर के हेल्प से हमने क्या कर दिया, जिस टाइम को बहुत मतलब जिस प्रोसेस को मतलब छोटा सा था प्लांट, फिर वो बड़ा होगा, फिर उससे फल आएंगे, फल आने के बाद वो मतलब बीज जो है उसको लगाना पड़ेगा, फिर उससे चौ-, बड़ा वाला मतलब प्लांट बनेगा, तो बहुत टाइम लगेगा। तो क्यों ना अभी ये प्लांट छोटा है, हमें पता है कि इसके जो फ्रूट्स है बहुत क्वालिटी अच्छी इनकी, ठीक है, वो प्लांट की क्वालिटी बहुत अच्छी है, तो अभी से उसको मैंने क्या कर लिया, अभी से उसका टी-, टिश्यू निकाल लिया, सेल निकाल लिया, उसको मैंने टिश्यू कल्चर कर दिया, बहुत सारे प्लांट बने, उन बहुत सारे प्लांट्स को मैंने लगा दिया, सिंपल, ठीक है। तो देखो tissue culture can be used to grow those plants on the large scale which bears flowers, मतलब अच्छे अच्छे फूल आते हैं उनको, अच्छे अच्छे फ-, क्या आते हैं, फल आते हैं, ठीक है, ऑफ एक्सेलेंट क्वालिटी, ठीक है। तो ये टिश्यू कल्चर के थ्रू देखो इत्तू से मतलब इत्तू से कांच के डिब्बी में हम बहुत सारे प्लांट्स लगा सकते हैं, फिर इस प्लांटलेट को निकालो और यहां पर जमीन में लगा दो, बात खत्म, बहुत सारे प्लांट मिल जाएंगे। हमने इतनों से, इतनों से जो सेल है ये यूज करे थे, लेकिन इससे प्लांट्स कितने बनेंगे, हजारों लाखों के नंबर में हमें मिल जाएंगे, ठीक है बच्चा। तो ये, ये जस्ट पॉसिबल हुआ जस्ट बिकॉज ऑफ biotechnology. और biotechnology में क्या, टिश्यू कल्चर, देख रहे हो क्या मिल रहा है, टिश्यू कल्चर। ओके, उसके बाद fully grown plants can be produce in a short duration. तो हमने यही देखा था कि टिश्यू निकाल लो, उसको टिश्यू कल्चर कर दो, बराबर है, और कम ड्यूरेशन में हमें बहुत सारे प्लांट्स मिल जाएंगे, ठीक है। उसके बाद plant can be grown on a large scale even if means of pollination और जर्मिनेशन सीड्स आर नॉट वायबल। तो ऐसे कोई कोई प्लांट्स होते हैं, फॉर एग्जांपल फ्लावर के प्लांट्स यहां पर मेंशन किए गए आपके यहां पर, ऑर्किड और पीचर प्लांट। देखो ये है हमारा ऑर्किड, सुंदर सुंदर सा फ्लावर, ठीक है, और ये है हमारा पीचर प्लांट, ठीक है। तो पीचर ये, ये कैसा होता है, ये जो पीचर प्लांट है ये इंसेक्टिवोरस होता है, मतलब यहां पर छोटा सा कीड़ा जाकर बैठ जाएगा और ये ऊपर से ढक्कन क्या कर देता है, बंद कर देता है, तो कीड़ा अंदर ही मर जाएगा और उसको पूरा डाइजेस्ट करके ये प्लांट क्या करता है, खुद का जो है न्यूट्रिशन लेता है। तो ये हो गया पीचर प्लांट और ये हो गया हमारा ऑर्किड का, ठीक है, ऑर्किड का फ्लावर। तो ये पीचर प्लांट और ये ऑर्किड फ्लावर ये खुद से क्या कर सकते हैं, रिप्रोड्यूस, मतलब रिप्रोड्यूस तो करेंगे, लेकिन इनके जो सीड्स हो गए वो क्या उस सीड से नए वाले प्लांट्स नहीं बन सकते, उनके अंदर वो कैपेसिटी नहीं होती। तो क्यों ना ये ऐसे ऐसे जो म-, मस्त मस्त ऐसे दिखने वाले जो फ्लावर्स है, तो क्यों ना मैं टिश्यू कल्चर के हेल्प से इनके टिश्यूज ले लो, उनसे नए नए बहुत सारे प्लांट्स बना लो और उस नए प्लांट्स को जमीन में लगा दो, बहुत सारे फ्लावर्स मिलेंगे, पिचर प्लांट्स मिलेंगे। सही बात है कि नहीं? तो ये भी देख लिया। Plant can be grown on a large scale even if means of pollination और जर्मिनेशन। देखो यहां पर लार्ज स्केल तो हो गया, ठीक है, तो ये जो प्लांट्स होते हैं ये पॉलिनेशन या फिर जर्मिनेशन भी कर दे तो भी इनके अंदर जो है वो कैपेसिटी नहीं होती कि ये नए प्लांट बना पाए। एक प्लांट से दूसरा प्लांट नहीं बन सकता, ठीक है। तो क्यों ना मैं इनसे टिश्यू ले लूं, टिश्यू कल्चर कर दूं, बहुत सारे प्लांट्स बनाकर जमीन में लगा दूं, ठीक है बच्चा लोग, ओके। उसके बाद in bioreactor cell can be grown in some nutritive medium and protected from the pathogen. तो ये देखो, ये ऐसा होता है बायोरिएक्टर, ठीक है, यहां पर छोटा सा दिखा गया, बहुत बड़ा भी हो सकता है। अब बायोरिएक्टर क्या होता है, एक ऐसा एक बर्तन होता है, ठीक है, कांच का एक बर्तन होता है, उसके अंदर क्या होता है, बहुत सारा न्यूट्रिएंट मीडियम होता है, ठीक है, बहुत सारा उसके अंदर न्यूट्रिएंट मीडियम होगा, वहां पर लिक्विड लिक्विड मीडियम होगा, जिसके वजह से ये सेल्स हम क्या करेंगे फिर, ओके, इसके अंदर न्यूट्रिटिव मीडियम है, हम क्या करेंगे बच्चा, यहां पर जो है एक सेल का ग्रुप जो है, यहां पर सेल जो है या फिर टिश्यू यहां पर डाल देंगे। मग काय होणार, टिश्यू त्या जशा न्यूट्रिएंट मध्ये पडणार, न्यूट्रिएंट त्या बाजूबाजूने टिश्यू काय घेतील, आपल्यामध्ये न्यूट्रिएंट घेऊन घेतील आणि ते काय करतील, divide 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 divide, बरोबर आहे. डिवाइड करून काय होतील, खूप सारे याच्यामध्ये बघा एवढंसं घेतलं होतं आणि एवढे मोठ्या याच्यामध्ये काय झाले, सेल्स तयार झाले. आणि हे सेल काय करतील, हे सेल काय करतील, स्वतःमध्ये रूट पण आणतील, सॉरी स्वतःमध्ये शूट पण आणतील आणि खाली काय आणतील, रूट पण आणतील. म्हणजे छोटे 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 आपल्याला त्यामध्ये काय भेटतील, प्लांटलेट भेटतील. For example this type of plantlet, बरोबर आहे. छोटे छोटे आपण काय केलं, फक्त एवढूसा आपण सेल म्हणजे ग्रुपचा काय ग्रुप टाकलं, कशाचा, सेल्सचा, आणि त्यापासून हजारो आपल्याला काय भेटतील, प्लांटलेट भेटतील. कशामध्ये, बायोरिएक्टरमध्ये. बायोरिएक्टरमध्ये काय केलं जातो, याला प्रॉपर टेम्परेचर दिला जातो, याला प्रॉपर ह्युमिडिटी दिला जाते आणि प्रॉपर याला लाईट दिला जातो, बरोबर आहे. आणि त्यातल्या त्यात हा पूर्णच्या पूर्ण कसा असतो, एकदम कव्हर असतो, ठीक आहे, एकदम वेल प्रोटेक्टेड, म्हणून बाहेरून कुठला ना व्हायरस एंटर करणार ना पॅथोजन एंटर करणार, तर या सेलला कुठल्याच प्रकारची हानी नसते. बघा, bioreactor are useful for producing plantlets on a very large scale. Okay, nutritive medium असतो याच्यामध्ये आणि काय असतो, प्रोटेक्टेड फ्रॉम द पॅथोजेन, म्हणजे व्हायरस आणि बॅक्टेरियापासून काय केला जातो, याला वाचवला जातो, कारण की एकदम क्लोज सिस्टीम असते, बरोबर आहे. Okay, large number of seedling and plantlets. Seedling और प्लांटलेट म्हणजे काय होतं, सीडलिंग म्हणजे सीड्स नसतात, सीडलिंग म्हणजे काय होतं, प्लांट्स, छोटे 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 mini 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 plants असतात ना, त्याला काय म्हणायचं, सीडलिंग्स, और त्यालाच काय म्हणायचं, plantlets. Can be produce in a short time using a minimum resources and materials. बघा याच्यामध्ये एवढूसा सेल घेतला आणि त्यापासून किती केला, भरपूर सारे प्लांटलेट आपल्याला याच्यामध्ये भेटलेला आहे आणि ते पण कमी टाइम पिरियडमध्ये, ठीक आहे ना. ओके, त्यानंतर काय, usually plant produce by tissue culture and genetic modification technique are disease free. Okay, so देखो हमने अभी देखा था कि प्लांट जो प्रोड्यूस होता है बाय टिश्यू कल्चर, ठीक है, हमने क्या कर दिया था, ये सेल ले लिया था, सॉरी ये बैक्टीरिया, बैक्टीरिया के अंदर का हमने क्या कर लिया था, ये यहां पर ले लिया था जेनेटिक, मतलब जो जीन था वो पर्टिकुलर जीन ले लिया था। इस जीन को हमने एक पहले प्लांट के सेल में इंट्रोड्यूस किया था, फिर इस सेल को हमने क्या कर दिया था, by with the help of tissue culture इसको ग्रो कर दिया। टिश्यू कल्चर के हेल्प से हमने क्या कर दिया, इसको ग्रो कर दिया। और इससे क्या बनेंगे, बहुत सारे नए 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 यहां पर प्लांट्स बन जाएंगे, बहुत सारे नए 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 प्लांट्स बन जाएंगे। और अल्टीमेटली ये जो हमारे प्लांट्स बनेंगे इसके अंदर क्या होगा, इसके अंदर तो ऐसे डायरेक्टली इंट्रोड्यूस नहीं करते वो जीन, एक्चुअली मैंने शॉर्ट फॉर्म में बता दिया, ये इस तरह से होता है। ये जीन ले लिया, जीन एक सेल के अंदर डालेंगे, प्लांट के सेल के अंदर। कौन सा सेल होगा वो, कॉटन का, कॉटन के प्लांट का सेल होगा। फिर ये क्या करेंगे, सेल को टिश्यू कल्चर करेंगे, टिश्यू कल्चर से हमें बहुत सारे प्लांट्स मिल जाएंगे। और उन प्लांट के अंदर कैरेक्टर कौन सा होगा, वो प्लांट के अंदर कैरेक्टर कुछ इस तरह से होगा कि वो जो हो जाए वो हो गए पूरे के पूरे डिसीज फ्री हो जाएंगे, बराबर, डिसीज फ्री या फिर पेस्ट फ्री जो भी आप बोल सकोगे, ठीक है, ओके। देखो, embryo formed by the conventional hybridization technique between two or more varieties may not grow fully or some, uh, for some reason. However, embryo produced by the tissue culture technique always complete their growth. तो देखो, जब हम हाइब्रिडाइजेशन करते हैं, हाइब्रिडाइजेशन मतलब क्या था भाई, हमने एक, आ, एक पिंक गुलाब ले लिया और फिर हमने एक काला गुलाब ले लिया। पिंक और काला गुलाब जो है दोनों का भी हमने क्या कर दिया यहां पर हाइब्रिडाइजेशन, मतलब दोनों के भी कैरेक्टर वहां पर हमने मिक्स कर दिए। और उससे हमने क्या बनाया, उससे हमने जो फ्लावर बनाया, जो एम्ब्रियो बनेगा तो वो कैसे होगा, वो बराबर से ग्रो नहीं कर पाएगा या फिर वो पूरे के पूरा मर ही जाएगा। तो क्यों ना हम टिश्यू कल्चर का यूज करें, ठीक है। हमने क्या ले लिया, पिंक फ्लावर का जो प्लांट है उसका एक सेल ले लिया, ब्लैक फ्लावर का जो जीन चाहिए था वो जीन हमने पर्टिकुलर जीन उस सेल के अंदर डाल दिया और फिर उस सेल का क्या कर दिया हमने, टिश्यू कल्चर कर दिया। और टिश्यू कल्चर करने के बाद क्या हुआ कि हमें जो प्लांट मिला वो सक्सेसफुली क्या होगा, जी पाएगा, वो सर्वाइव कर पाएगा, ठीक है। टिश्यू कल्चर जो, जो एम्ब्रियो बनता है वो फॉर श्योर क्या होता है, सर्वाइव करता ही करता है। लेकिन जो हाइब्रिडाइजेशन होता है, कौन सा हाइब्रिडाइजेशन यहां पर, कन्वेंशनल हाइब्रिडाइजेशन, मतलब ऐसे बाहर के बाहर जो हमने हाइब्रिडाइजेशन कर दिया तो उसके वजह से जो एम्ब्रियो बनेगा वो सर्वाइव नहीं कर पाता, ठीक है। उसी के साथ, उसी के साथ rare and endangered plant can be grown by tissue culture technique and can thus be protected from extinction. तो ये हमारा जो फ्लावर है, ठीक है, इसका नाम है रेफ्लेशिया, ठीक है, इसका नाम क्या है, रेफ्लेशिया।
ये दुनिया का सबसे बड़ा फ्लावर है, सबसे बड़ा फ्लावर, बहुत बड़ा फ्लावर होता है, ठीक है। हमने फ्लावर अभी तक छोटे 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 सनफ्लावर देखा इतना बड़ा, लेकिन ये जो रेफ्लेशिया है बहुत बढ़िया बड़ा है और ये एंडेंजर्ड आता है। एंडेंजर्ड मतलब क्या, अब ये खत्म होने पर आ गया है, ठीक है। तो क्यों ना ऐसे एंडेंजर्ड प्लांट स्पीसीज को अगर मैं टिश्यू कल्चर कर दूं, अगर समझ लो ये प्लांट अभी खत्म होने वाले, तो क्यों ना ये खत्म होने प्लांट, खत्म होने वाले प्लांट से मैं थोड़ा सा टुकड़ा यहां से उठा लूं, ठीक है, और इसको निकाल कर मैं टिश्यू कल्चर कर दूं। अब टिश्यू कल्चर करेंगे तो क्या होगा, बहुत सारे हमें क्या मिल जाएंगे, प्लांटलेट्स मिल जाएंगे, सीडलिंग्स मिल जाए। फिर उस सीडलिंग को लेकर मैं क्या कर दूं, उनका वहां पर जमीन में लगा दूं, बात खत्म, बन गए हमारे यहां पर बहुत सारे जो एंडेंजर्ड प्लांट है उसको भी हमने क्या कर लिया, यहां पर बचा दिया है, ठीक है बच्चा लोग। ओके चलो नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्या है, application of biotechnology in floriculture, वही है अभी यहां पर आगे का है, ठीक है। अरे ये तो, अ, डबल हो गया भाई, <clears throat> डबल हो गया क्या, डबल हो गया क्या, डबल नहीं, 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 नहीं। Okay, large seedling usually plants produce tissue culture and genetic modification techniques are disease free, ये तो डबल हो गया। ओके चलो कोई बात नहीं। उसके बाद आते हैं नेक्स्ट टॉपिक, वो है एग्री टूरिज्म, ठीक है। एग्री टूरिज्म, अब क्या होगा एग्री टूरिज्म मतलब क्या हम, क्या हम खेत खलियान में मस्त पैकी घूमने जाएंगे? टूरिज्म मतलब क्या हो जाए, घूमने जाएंगे, ऐसा होता है क्या? नहीं भाई, ऐसा नहीं होता। तो हमें पता है biotechnology का इतना यूज हो रहा है, ठीक है, तो क्यों ना अगर हमारे पास सफिशिएंट अमाउंट में क्या है, सफिशिएंट हमारे पास एक जमीन है, तो क्यों ना ये genetically modified मैं crops लाऊं, उनको जमीन में लगाऊं और जमीन में लगाकर उनसे मैं वहां पर मतलब समझ लो फूलों की खेती करूं, या फिर समझ लो थोड़े एरिया में मैंने फलों की खेती कर दी, तो फूलों की खेती, फलों की खेती, यहां पर ये बहुत सारी चीजें मैं क्या कर सकता हूं, एक कम एरिया में ज्यादा, ज्यादा के ज्यादा मैं क्वांटिटी में क्या कर सकता हूं, उनको पैदा कर सकता हूं, उनको निकाल सकता हूं, ठीक है। तो इसी को कहा जाता है एग्री टूरिज्म, ठीक है, इसको कहा जाता है एग्री टूरिज्म, ठीक है। Okay, in agri tourism following plants are cultivated. तो एग्री टूरिज्म में क्या-क्या कल्टीवेट किया जाता है वो देखें, ठीक है। जैसे कि हम फ्लावर उगा सकते हैं, आ, क्या कर सकते हैं उसके साथ मेडिसिनल प्लांट उगा सकते हैं, उसी के साथ हम क्या कर सकते हैं, अम, क्या कहते हैं उसको, अरे मुझे याद आ रहा था भाई, एक तो हाँ, एक तो फ्रूटिंग प्लांट्स हो गए, फ्रूट्स, हम फ्रूट जो देने वाले प्लांट्स है उनको कर सकते हैं, फ्लावर वाले, medicine वाले को भी हम क्या कर सकते हैं यहां पर कल्टीवेट कर। कल्टीवेशन मतलब क्या होता है, उगाना। कल्टीवेशन मतलब क्या होता है, उगाना, ठीक है। सो क्या क्या कर सकते हैं, मैंगो, चीकू, ठीक है, ओके, उसको चीकू का क्या, क्या, क्या बोला गया है, sapota, guava, coconut, custard apple and some other regional fruit trees को हम क्या करते हैं एग्री टूरिज्म में हम बढ़ाते हैं। देखो यहां पर देखा है केला लगाया गया है यहां पर, यहां पर क्या है, ये स्ट्रॉबेरी है, यहां पर ये अंगूर है। तो अगर हम केला और स्ट्रॉबेरी की जब बात करते हैं ठीक है, केला जो होता है उसको सीड नहीं होती है, तो उसको हम बनाएंगे कैसे? तो बहुत सारे ये जो है इस प्लांट का थोड़ा सा टिश्यू ले लो, उसको ग्रो कर लो, बहुत सारे प्लांट ले लो और प्लांट को बस लगाते जाओ, बात खत्म है। ठीक है भाई, ओके ओके। उसके बाद <clears throat> शेड गिविंग लोकल और एग्जॉटिक, अ, अट्रैक्टिव प्लांट्स। तो देखो देखो कुछ कुछ फ्लावर्स होते हैं, उनको आप देखते हो तो उनके ऊपर शेड्स होते हैं ऐसे, मतलब समझ लो ये पिंक कलर का फ्लावर है, ये सॉरी ये पिंक कलर का क्या है, ये भाई फ्लावर है, ये पिंक, पिंक कलर का ये फ्लावर है, ठीक है, ओके, ये पिंक कलर का फ्लावर है, ठीक है। लेकिन आप देखते हो इस पिंक कलर के फ्लावर के ऊपर ऐसे व्हाइट कलर के कुछ तो भी पैचेस आ गए, ऐसे व्हाइट कलर के कुछ तो भी पैचेस आ गए, ठीक है। तो मुझे बताओ ये अट्रैक्टिव दिख रहा है या नहीं, ये फ्लावर अट्रैक्टिव दिख रहा है नहीं? या फिर ये वाला देख लो, या फिर ये वाला देख लो, ये ग्रीन ग्रीन पत्ते हैं, इसके ऊपर रेड रेड कलर के पत्ते आ गए, ठीक है। तो एक्चुअली ये फ्लावर है, ओके। तो इस तरह से कुछ तो भी क्या कर रहा है, अट्रैक्टिव दिखने वाला जो है हमें जो फ्लावर है वहां पर देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो क्या करेंगे, शेड गिविंग लोकल और exotic. Shade giving, shade giving मतलब क्या होता है, अलग अलग टाइप्स के शेड, मतलब pink, brown, grey, black, black के ऊपर थोड़ा सा पिंक, पिंक के ऊपर थोड़ा सा, अ, क्या होता जाता है येलो, ऐसे अलग अलग शेड्स के जो हमें फ्लावर मिलते हैं। तो ये लोकल भी हो सकते हैं और एक्सॉटिक मतलब क्या, जो इंडिया के नहीं हो या फिर एक लोकल रीजन के नहीं हो, बाहर से कहीं से तो भी लाए गए हो, तो उसको हम कहेंगे एक्सॉटिक। तो वो भी हम क्या करते हैं, एग्री टूरिज्म में लगा सकते हैं क्योंकि लोगों को पसंद आते हैं वो, ओके। इससे क्या कहेंगे, पैसा ही पैसा, ओके। त्यानंतर ऑर्नामेंटल अँड फ्लॉवरिंग प्लांट्स, बरोबर आहे. ऑर्नामेंटल म्हणजे काय, आपण घरी बघितला तुम्ही क्रिसमस ट्री ठेवतात लोकांच्या घरात, बरोबर आहे. मोठं मोठं काय असतं, क्रिसमस ट्री असतो. आता क्रिसमस ट्री जर आपण बघायला गेलं तर आपल्याला कुठं बघतात, बर्फाच्या ठिकाणी भेटतो आणि तो बघायला खूप सुंदर असतो. पण त्याला आता आपण घरी पण लावू शकतो. का बरं, कारण त्याच्यामध्ये थोडासा मॉडिफिकेशन केला आहे आणि त्याला आता आपण महाराष्ट्रामध्ये पण त्याला लावू शकतो, बरोबर आहे. ओके, सो ते पण काय करतात लोक आजकाल, म्हणजे लोकांना चांगलं वाटतं ऑर्नामेंटल प्लांट. ऑर्नामेंटल म्हणजे काय, दागिने जसं त्याला म्हणतात ऑर्नामेंट्स. सो ते काय करतात, एकदा खूपसुरती वाढवतात ना, बरोबर आहे. असं म्हणजे दागिन्याने काय होतं, चांगलं अट्रॅक्टिव्ह दिसतो. त्याचप्रमाणे जे ऑर्नामेंटल प्लांट जर घरी ठेवला तर घरी पण कसं वाटतं, अरे वा वा काहीतरी सुंदरसा प्लांट आहे, बरोबर आहे की नाही. ओके, सो त्या ऑर्नामेंटल प्लांट किंवा फ्लॉवरिंग प्लांट असतात त्याला पण आपण काय करतो, ॲग्री टुरिझममध्ये किंवा agricultureमध्ये काय करतो, त्याला ग्रो करतो. आजकाल लोक करतात. ओके, बटरफ्लाय गार्डन, खूप सारे बटरफ्लाय असतात त्याच्यावर, बरोबर आहे. आणि बटरफ्लाय गार्डन म्हणजे बटरफ्लाय शेपच्या बिलकुल त्याला प्लांट लावलेले असतात. ओके, मेडिसिनल प्लांट असतात. मेडिसिनल प्लांट आता माहिती आहेत लोक आता आजकाल, अ, ऑर्गॅनिक फार्मिंगकडे जास्त गेलेले आहेत. ओके, त्याच प्रकारे मेडिसिनल प्लांट असतात, तुलसी झाला, नीम झाला, यांचं काय करा तुम्ही शेतीमध्ये त्याचा उगवा, त्याला संपला विषय. ओके, त्यानंतर ऑर्गॅनिक व्हेजिटेबल अँड फ्रुट्स, बरोबर आहे. ऑर्गॅनिक प्लांट्स लोकांना लई, ऑर्गॅनिक व्हेजिटेबल्स आजकाल लोकांना म्हणजे सेंद्रिय खतापासून, म्हणजे कुठल्या पण केमिकल यूज न केलेले फळं फुलं, अ, काय फळं फुलं लोकांना आजकाल जास्त आवडायला लागल्यात, बरोबर आहे. ओके, This plant are produce with the help of tissue culture. बघा हे प्लांट जे आहेत ते कशा प्रकारे आपण प्रोड्यूस करणार, टिश्यू कल्चरने टेक्निकने आपण त्याला बनवू शकतो. Large scale people visit places with such attraction in a large number, selling plants, seedlings, fruit, vegetables are such place can be quite profitable. Profitable म्हणजे काय, यांच्यापासून आपण काय करू शकतो, पैसा कमवू शकतो, बरोबर है. पैसा मिल सकता है ना भाई, पैसा ही पैसा होगा इनको. बस ये फ्लावरिंग प्लांट्स, ये ऑर्नामेंटल प्लांट्स, ये यहाँ पर जो है लो-, क्या ऑर्गेनिक वेजिटेबल्स उगा दो भाई, लोगों बहुत, लोग बहुत पैसा देते हैं इन चीजों के लिए. तो क्या कर सकते हैं हम, पै-, अच्छा पैसा भी कमा सकते हैं इन सारी चीजों से, ठीक है. ओके, बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं. इसके बाद है एग्रो कॉम्प्लीमेंट्री ऑक्यूपेशन. अब एग्रो कॉम्प्लीमेंट्री मतलब क्या है, एग्रो मतलब क्या, क्या हो रहा है वहां पर, फार्मिंग हो रही है, ठीक है. एग्रो मतलब क्या, फार्मिंग हो रही है, ठीक है. और कॉम्प्लीमेंट्री मतलब क्या, कॉम्प्लीमेंट्री, अब फार्मिंग तो हो रही है, फार्मिंग में क्या हो रहा है हमें पता है कि फार्मिंग जो है उसमें एक तो राइस उगा रहा है वहां पर, या फिर क्या कर रहे हैं वहां पर राइस के साथ समझ लो वहां पर व्हीट है, राइस, व्हीट, बाजरा, जवार, ये सारी के सारे मतलब इसकी खेती चल रही है. तो क्यों ना उन खेती के साथ मैं कुछ और भी क्या कर लूं, वहां पर कुछ ना कुछ तो भी प्रोडक्टिव्हिटी निकाल लूं. त्यालाच काय म्हणतो आपण, जोडधंदे. सो शेतीसोबत जे काही जोडधंदे केले जातात त्यालाच काय म्हणायचं, एग्रो कॉम्प्लिमेंटरी ऑक्युपेशन, बरोबर है. The very first is that the animal husbandry. तो हमें पता है कि जो एनिमल हस्बेंड्री मतलब क्या होता है, क्या होता है देखो, <clears throat> the rearing of the cattles for the milk production और farming operations etcetera is called as a animal husbandry. देखो मतलब क्या होता है, मतलब क्या होता है एक बार ये देख लूं. The rearing of the cattles for the milk production, farming operation etcetera is called as a animal husbandry. तो इसका मतलब क्या होता है बच्चा लोग कि अभी खेती तो चल रही है, खेती में जानवर भी है, हम जानवर किस लिए यूज करते हैं, फॉर एग्जांपल अगर समझ लो काऊ होगी तो काऊ के, काऊ किसके लिए यूज करेंगे हम, मिल्क के प्रोडक्शन के लिए यूज करेंगे. उसी के साथ हमारे पास अगर बैल हो गए तो बैल का यूज करेंगे, किसके लिए यूज करेंगे हम, और फार्मिंग ऑपरेशंस, यानी की समझ लो आपण काय म्हणतो नांगर चालवणे, वखर चालवणे, बरोबर आहे. या गोष्टीसाठी काय करणार आपण जो आहे या ॲनिमल्सचा यूज करतो, या कॅटल्सचा यूज करतो, ठीक आहे. आणि यांना काय करतो आपण प्रका-, चांगल्या प्रकारे यांना आपण खाना पिना देतो, चांगल्या ठिकाणी ठेवतो, यांची स्वच्छता करतो, म्हणजे काय करतो, एनिमल हस्बेंड्री. रेयरिंग मतलब क्या होता है, रेयरिंग मतलब उनको पालना. अब क्यों पालते हैं, एक तो वहां से दूध मिलता है हमें, या फिर हम उसको, अ, ये जो है हमारे फार्मिंग ऑपरेशन जो होते हैं, फॉर एग्जांपल नागर वागर ये वो चलाना, इसके लिए हम उसका यूटिलाइजेशन कर पाते हैं इन एनिमल्स का, ठीक है. ओके चलो भाई बहुत बढ़िया. तो कुछ कुछ लोकल इंडियन काउज है जिसका यूज किया जाता है फॉर किसके लिए, मिल्क प्रोडक्शन के लिए. सो उसमें कौन से कौन से है, यह है एक सहीवाल, गिर, लाल खंडारी, बराबर है, सिंधी, डांगी और देवनी। तो आप बताइए आपने इसमें से कौन सी कौन सी गाय देखी है लोकल? इसलिए मैंने फोटोज भी डाली है, देख लीजिए यहां पर ये फोटोज आई है। साहीवाल तो हमारे घर में तो ये कॉमनली मिलता है, म-, मतलब ये, आ, मिल जाता है, ठीक है। तो ये देखो साहीवाल, गिर, लाल खंडारी, देवनी, डांगी और सिंधी, ये यहां पर छह जो है इंडियन लोकल वेराइटीज है काउस के, और इनको याद रखिए। कोई भी तीन एग्जाम्पल इनके याद रख लीजिए, कोई भी तीन एग्जाम्पल, ठीक है। तो ये क्या हो गए लोकल इंडियन वेराइटीज। अब एग्जॉटिक वेराइटी आते हैं। अब एग्जॉटिक वेराइटीज मतलब क्या भाई? जो इंडिया के नहीं है, बाहर से, बाहर से लाए गए हैं, उसको हम कहेंगे एग्जॉटिक वेराइटी, इंडिया में बाहर से लाए गए। फॉर एग्जाम्पल जर्सी गाय आपण म्हणतो, बरोबर आहे, जर्सी गाय ज्यांचा मिल्क प्रोडक्शन क्वालिटी कशी असते, खूप जास्त असते मिल्क प्रोडक्शनची क्वालिटी, बरोबर आहे। मिल्क प्रोडक्शन याच्यामध्ये क्वांटिटी जास्त एवढी जास्त असते की आपल्या लोकल इंडियन गायला मागे टाकून देणार, ठीक आहे। त्याच प्रकारे ब्राऊन स्विस, हॉलस्टेन हे काय आहेत, हे सर्वच्या सर्व आहेत आपले एक्झॉटिक। तर हे पण यांचे मिनिमम दोन तरी एक्झाम्पल आठवण ठेवा। जर्सी गाय तर आपल्याला माहितीच आहे, मग ब्राऊन स्विस किंवा हॉलस्टेन कुठले पण तुम्ही एक नाव लक्षात ठेवू देता। आपली हे अमूल दूध वाली है का रे हॉलस्टेन, <laughs> ये तो मुझे कुछ तो भी अमूल दूध वाली लग रही है गाय, ठीक है, ओके। अब देखो हम चाहते हैं कि हम जब एनिमल हस्बेंड्री कर रहे हैं तो जो हम गाय या फिर कोई, अ, जो गाय वाय होती है, जो कैटल्स होते हैं, हम चाहते हैं कि इनसे बहुत ज्यादा दूध मिले, या फिर उनको ऑर्गेनिक मतलब सॉरी ये फार्मिंग ऑपरेशन में जब हम यूज करना चाहते हैं तो ऐसा लगता है कि इनके पास बहुत अच्छे मसल्स हो, ताकि ये जो, ये जो होता है ना नागर वागर, इसको आराम से ऐसे खींच सके, इसको आराम से खींच सके। तो ये सारी की सारी चीजें पॉसिबल कब होगी, पॉसिबल कब होगी? जब हम उनको अच्छे से खाना देंगे, जब हम उच्च, उसको अच्छे से रहने के देंगे, जब उनको हम अच्छे से, कोई उनको अगर डिसीज हो गया तो उसको जल्दी से हम क्योर करेंगे, उसको अच्छा अच्छा environment देंगे, तब जाकर क्या हो गया, ये गाय, ये बैल, ये भैंस अच्छे से रह पाएंगे। सही बात है, अच्छे से दूध दे पाएंगे। तो हमें क्या करना चाहिए, a balance diet that is which include all constituent of the food should given to the cattle, that is it must include fibers rich, uh, क्या coarse food, fodder and the sufficient water. तो उनको अच्छे से पानी दो, वो बहुत ज्यादा मतलब बहुत मतलब जो सफिशिएंट अमाउंट में पानी दो, उसी के साथ उनको अच्छे के लिए खाना, खाने के दे दीजिए, और उसी के साथ फाइबर रिच, जिनके अंदर फाइबर्स होते हैं वो फाइबर रिच उनको फूड खाने को दे दो।
ठीक है, अच्छा तो खाना मिल गया तो खाना अच्छा मिलने से हो जाएगा ना भाई ना। The cattle shed should be clean and dry with proper ventilation and roof. तर आपण म्हणतो गा, गा, ढो-, गुराढोरांचा गोठा, बरोबर आहे. सो गोठा कसा असला पाहिजे, त्याची जे सरफेस आहे एकदम कशी पाहिजे, क्लीन, त्यासोबत कशी पाहिजे, ड्राय, रूफ पाहिजेत म्हणजे छत पाहिजेत. आपण काय करतो, गुराढोरांना बाहेरच बांधून देतो, बिचारे ते उन्हात राहतात, पावसात राहतात, जसे तसे पडून राहतात, तर त्यांना चालेल का तसं? नाही. प्रॉपर शेड असलं पाहिजे, छत असली पाहिजे, प्रॉपर काय असलं पाहिजे याच्यामध्ये, खाली काय पाहिजे, अं, फ्लोअर पाहिजे, तो क्लीन झालेला पाहिजे, नाहीतर तिथंच दोन नंबर गायीने तिथेच केलं, शेण टाकलं आणि तो शेण पण तिथंच राहिला आणि गाय पण त्याच्यावरच बसताय. सो मला सांगा, पॅथोजन येतील की नाही, घाण घाण वाटेल की नाही, आणि गाय पण दूध देईल का बरोबर? नाही देणार, बरोबर. Okay. Cattle should be regularly vaccinated. म्हणजे काय, यांना आता आपल्याला माहिती आहे, आपल्याला तोंड आहे, आपण कंटिन्युअसली बोलू शकतो की मम्मी माझ्या पोटात दुखतंय, मम्मी माझा हात दुखतंय, मम्मी माझं पाय दुखतंय, मम्मी माझं डोकं दुखतंय, पप्पा मला सर्दी झाली, पप्पा मला थोडा ताप येत आहे, आपण तोंडाने बोलू शकतो. लेकिन ये कैटल्स जो होते हैं क्या वो बोल पाते हैं? नहीं बोल पाते। तो ये हमारा फर्ज बनता है कि हम अगर उनसे दूध ले रहे हैं, हम अगर उनको मतलब फार्मिंग ऑपरेशन, फार्मिंग ऑपरेशंस में लगा रहे हैं, तो हमारा फर्ज बनता है कि उनकी हम बराबर से ध्यान रखें, उनको प्रॉपर टाइम पे वॅक्सिनेशन देते रहे. मराठीत त्याला म्हणतात लसीकरण, लस देणे. ओके ओके. जर कोणी फार्मर असेल तर तुम्हाला माहीत असणार हे कसं करतात. त्यानंतर आपण बघूयात दुसरा, एक बघितलं आपण ॲनिमल हजबंडरी आणि दुसरा बघू आपण पोल्ट्री फार्मिंग. आता पोल्ट्री फार्मिंग म्हणजे काय होतं, rearing of egg and meat yielding chicken is called as a poultry farming. So आपने पोल्ट्री बहुत बार देखा होगा, पोल्ट्री तो हर, हर किसी ने देखा होगा. तो पोल्ट्री क्या होता है, वहां पर बहुत सारे जो चिकन्स होते हैं, मतलब कोंबड्या, बरोबर आहे, खूप साऱ्या कोंबड्या त्याच्यामध्ये काय केलं जातं, त्यांना रिअरिंग केलं जातं, लहानाचं मोठं केलं जातं. आणि कशासाठी केलं जातं, दोनच काम आहेत, एक तर अंड्यासाठी आणि दुसरं मीट. मीट म्हणजे काय, मांस, आपण जो खातो ना मांस, चिकन खातो ना, मस्त लेग पीस, बिल्कुल मसालेदार लेग पीस खातो. सो ये जो चिकन होते हैं इनका मतलब किस लिए होता है, ये मतलब मुर्गियां जो होते हैं उनका पालन क्यों किया जाता है, वहां पर रियरिंग क्यों जाता है, एक तो अंडे के लिए, नहीं तो जो वहां से उनसे मीट मिलता है, ठीक है, मीट जो मिलता है वो मीट हम खाने के लिए क्या करते हैं, उसको हम उसका रियरिंग करते हैं, ठीक है. तो आपको कुछ कुछ जो है वहां पर <clears throat> दिया गया है, ठीक है. देखो biotechnology के हेल्प से क्या करेंगे, अगर समझ लो, अगर समझ लो ये एक मुर्गी है, ये मुर्गी 400 अंडे देती है, लेकिन ये पूरी लुकड़ी सुकड़ी है. दूसरी मुर्गी है, ये एकदम खा पीकर ऐसे एकदम धष्ट पुष्ट है, लेकिन ये कुछ भी अंडे नहीं देती. तो क्यों ना मैं इनके बीच में क्रॉस करा दूं. अब क्रॉस कराने से क्या होगा, इसके अंडे देने वाले कैरेक्टर और इसका एकदम जो धष्ट पुष्ट शरीर है ना, ज्यादा से ज्यादा मीट देने वाला कैरेक्टर एक साथ आ जाएगा, और इनसे जो नया बच्चा बनेगा वो कैसे होगा, एकदम धष्टपुष्ट होगा, एकदम ऐसे भरा भरा हुआ, एकदम मस्कुलर, और उसी के साथ वो 400-400 अंडे भी देगा. तो मुझे बताओ, एक तीर में दो निशान हो गए या नहीं?
पहले तो हम इनको बस क्या कर रहे, इनको इनका रियरिंग कर रहे थे, बेचारे बस अंडे दे रहे थे, मांस तो हमें यहां से मिल नहीं रहा था। इनको बस रियरिंग कर रहे थे, इनसे बस मांस ही मिल रहा था, अंडे तो मिल नहीं रहे थे। तो अलग-अलग ग्रो करने से अच्छा है दोनों का हाइब्रिडाइजेशन कर दो, और हमें जो मिलेगा वो कैसे मिलेगा, वो पूरा के पूरे यहां पर एक तो मांस भी देगा और उसी के साथ अंडे भी दे देगा। तो ये पॉसिबल क्यों है hybridization? Just because of biotechnology, ठीक है। तो यहां पर <clears throat> एसेल एंड लेघॉर्न, ये दो वेराइटीज है। देखो एसेल और लेघॉर्न, तो एसेल जो है वो अंडे बहुत ज्यादा देते थे, लेघॉर्न जो है वो ऐसे पूरा, ठीक है। तो इनका मैंने क्रॉस कर दिया और क्रॉस करने की वजह से क्या हो गया, ये जो कैरेक्टर जो अभी मैंने बताया ना कि वो अंडे भी देगा और उसकी मस्कुलरिटी भी कैसे होगी, बहुत ज्यादा होगी। तो ये एग्जांपल आपको दिया गया है, लेकिन इसका जो बच्चा बनता है उसका नाम नहीं दिया गया है, ठीक है, ओके। देखो अब क्या होता है, क्यों क्यों किया जाता है ये क्रॉस, हम क्यों कर रहे हैं? To produce good quality chicken in a large number, obvious है, अच्छे क्वालिटीज उसके अंदर आते जाएंगे और biotechnology के हेल्प से हमने क्रॉस तो कर दिया तो अच्छी क्वालिटी वाली चिकन मिलेगी और वो भी बहुत ज्यादा नंबर पर हमें मिलेगी। टू डेवलप द एबिलिटी, ठीक है, टू विस्टैंड हाई टेम्परेचर। तो बहुत बार यह होता है कि ज्यादा टेम्परेचर होने की वजह से गर्मी अगर हो जाती है तो मुर्गियां मर जाती है। तो क्यों ना मैं इनके अंदर ऐसा कोई तो भी जीन डाल दूं जिसके वजह से क्या हो जाएगा कि ये जो मुर्गियां है ये जो है ज्यादा भी टेम्परेचर हो तो भी ये क्या, क्या, क्या कर सके, तो भी ये अच्छे से रह सके, आराम से रह सके। तो क्या होगा, to develop the ability to withstand high temperature, to use by product of agriculture as a poultry feed. तो देखो तो agriculture, अभी इसको एग्रो कॉम्प्लीमेंट्री ऑक्यूपेशन क्यों कहा गया? अब पोल्ट्री में क्या, इसको खेत में थोड़ी ना लगाएंगे भाई, ठीक है। तो देखो यहां पर ये एग्रो जब हम फार्मिंग जब करते हैं तो भी बहुत सारा बाय प्रोडक्ट मिल जाता है हमें, agriculture से बहुत सारा बाय प्रोडक्ट मिल जाता है। तो जब हम पोल्ट्री फार्मिंग करेंगे तो बाजू में खेत कोई लग के क्या होगा, हमारा पोल्ट्री फार्म होगा। तो यहां से जो वेस्ट निकला agriculture से वो उनको जाकर दे देंगे, वो वहां से चुन चुन कर खा लेंगे। तो मतलब क्या होगा, उनको अलग से खाना देने की भी जरूरत होगी क्या? नहीं, यहां से जो वेस्ट निकला था फार्मिंग से वही जाकर हमने उनको दे दिया। तो ये हो गया हमारा क्या था, poultry farming. And the very last, यहां पर देखो, हाँ यहां पर होते हैं लेयर। लेयर मतलब कौन से, अंडे देने वाले, एग देने वाले। एग का नंबर कैसे होगा, ज्यादा होगा। और मीट का नंबर कैसे होगा इनके अंदर, मीट, मीट मतलब जो मांस होता है वो कैसे होगा, इनके अंदर कम होगा। वही होते हैं ब्रॉयलर। अब ब्रॉयलर मतलब क्या होते हैं, ये एग जो है वो बहुत कम देते हैं, देते ही नहीं ऐसे समझ लो, बहुत कम देते हैं। और इनके अंदर जो मांस होता है, मांस मतलब मीट, तो मीट कैसा होता है, मीट इनके अंदर बहुत ज्यादा होता है। समझ में आ गया?
लेयर को और ब्रॉयलर के अंदर आ, फर्क क्या है? लेयर मतलब क्या करते हैं, अंडे बहुत ज्यादा देंगे और जो मांस होता है वो कम देंगे। ब्रॉयलर काय करणार, अंडे खूप कमी देणार पण मांस कसं असणार त्यांचं, एकदम एकदम तगडे पैलवान सारखे असतील. ठीक आहे, ओके. एक्झाम्पल काय दिलाय देखो, chicken raised for the egg, तो इनका जो रियरिंग की जाती है वो किसके लिए की जाती है, अंडे के लिए। Chicken raised for the meat, तो इनकी रियरिंग किसके लिए की जाती है, मांस के लिए। एग्जाम्पल क्या है, लेघॉर्न है, माइन, माइनोरियस है, एंकोना, ठीक है, और उसके बाद लेमन, ठीक है। तो यहां पर जो मैंने बताया था कि ये अंडे देता है, ये मांस देता है, तो ऐसा नहीं है, ठीक है। तो लेगान क्या देता है, ये अंडे देता है, ये ज्यादा ज्यादा मांस देता है, ठीक है, ओके। उसी के साथ ये क्या है, <clears throat> मीट के लिए क्या है, ब्रह्मा, लॉन्ग, कोचिन और एसेल, ठीक है। अब यहां पर देख लिया, एसेल को भी देख लिया हमने, ओके। उसके बाद Rhode Island red, sorry Rhode Island red, New Hampshire, okay, Plymouth Rock, Black Rock and the varieties of the chicken rear for the law, uh, rear for the, uh, eggs are very as well at meat, okay. तो इनको क्या किस लिए यूज किया जाता है, इनका जो है एग के लिए और चिकन, मतलब जो एग होते हैं और मीट के लिए दोनों का भी यूज किया जाता है। कौन से कौन से एग्जाम है, Rhode Island red, New Hampshire, Plymouth Rock, Black Rock, ये इनका कि, किस लिए यूज किया जाता है, अंडों के लिए, और यहां पर उनका मीट के लिए भी, अ, क्या किया जाता है, रियरिंग किया जाता है, ठीक है, ये क्लियर है। और उसके बाद आता है हमारा सेरीकल्चर। उसके बाद आता है सेरीकल्चर। आता तुम्ही सेरीकल्चर म्हणजे काय, कोशा, कोशा तुम्ही बघितला असणार, ठीक आहे, कोसा, कोसा असतो. सिल्क, सिल्क बघितलं, सिल्कची साडी, सिल्कचा शर्ट, सिल्कचा पॅन्ट, ठीक आहे. सो सिल्क असते. सिल्क एक काय आहे आपला जसा कॉटन असतो, कॉटन सारखा जसा एक फायबर असतो, त्यालाच काय म्हणायचं, सिल्क. आता सिल्क जो आहे तो तयार कोण करतो, हा एक मॉथ, एक मॉथ. मॉथ काय असतो, एक समजा उडणारा इन्सेक्ट, उडणारा इन्सेक्ट, लाईक बटरफ्लाय असतो त्याच प्रकारे मॉथ असतो. तो मॉथ काय असतो, उडणारा एक इन्सेक्ट असतो, ठीक आहे. आता बघा, हा आहे आपला बॉम्बिक्स मोरी. सो सिल्क इंडियामध्ये लार्ज अमाऊंटवर सिल्क कोण प्रोड्यूस करतो, बॉम्बिक्स मोरी या किड्यापासून काय केला जातो, सिल्क प्रोडक्शन केला जातो. ओके, तर rearing of the silk worm for the silk, ये क्या है हमारा सिल्क वर्म है, किसके लिए यूज हो रहा है, सिल्क के प्रोडक्शन के लिए, is called as a sericulture. Okay, Bombyx mori is the most commonly used variety in the India. So ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है भाई, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है. क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि बॉम्बिक्स मोरी को यूज किया जाता है इंडिया में, ठीक है. <clears throat> बहुत ज्यादा प्रोडक्शन में बॉम्बिक्स मोरी से ही हम सिल्क निकालते हैं. बहुत सारे अलग-अलग वेराइटीज है, लेकिन बॉम्बिक्स मोरी को ज्यादातर यूज किया जाता है. ओके, तो ये जो बॉम्बिक्स मोरी है इसके अंदर जो लाइफ साइकिल होती है, लाइफ साइकिल में कुछ कुछ स्टेजेस आते हैं. फॉर एग्जाम्पल फर्स्ट आता है एग. ओके, अरे ये क्या हो गया भाई, ओके, फर्स्ट आता है एग, ठीक है, एग से क्या बनता है? लार्वा, लार्वा से बनता है प्यूपा, और प्यूपा से फिर बनता है हमारे पास अडल्ट, ठीक है। तो चार स्टेजेस होंगे, कौन से कौन से? सबसे पहले एग, एग से क्या बनेगा? लार्वा, लार्वा मतलब अड़ी जैसा होता है, उसके अंदर क्या बनेगा? प्यूपा, प्यूपा से क्या बनेगा? हमारा अडल्ट बन जाएगा। तो ये चार स्टेजेस हो गए किसके अंदर? हमारे सिल्कवर्म के लाइफ स्टेज के अंदर। ओके, अब देखो silkworm feeds on a mulberry plant. तो देखो अब ये मलबेरी प्लांट होता है, ठीक है, मलबेरी प्लांट इस तरह से उसका पत्ता होता है, ठीक है, ये मलबेरी प्लांट होता है। मलबेरी प्लांट के जो पत्ते होते हैं उस पत्ते के ऊपर ये क्या करता है? सिल्क खाता है। कौन खाता है? ये वाला स्टेज, कौन सा? लार्वा वाला स्टेज। ये लार्वा क्या करता है पता है क्या? पागलों के जैसे, जैसे ही ये अंडों से बाहर आया ये पागलों के जैसे खाता है, खाता है, खाता है, खाता है, खाता है, खाता है। कितने दिन खाते जाता है? जैसे ही अंडे से बाहर आया ये 15 से 17 दिन के लिए क्या करता है? 15 से 17 दिन तक ये सिर्फ और सिर्फ खाते रहता है, खाते रहता है, खाते रहता है। अब जब ये खाएगा, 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 कहां पर ये? लीव्स पर है, लीव्स पर खाते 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 ये क्या करेगा? ये जाएगा, कहां पर जाएगा? ये एक, अ, मतलब ये, अ, ब्रांच होती है, ब्रांच के नीचे जाकर ऐसे बैठ जाएगा, मतलब ब्रांच के ऊपर जाकर ऐसे बैठ जाएगा, ठीक है, ब्रांच के ऊपर जाके बैठ जाएगा। फिर ये क्या करेगा? खुद के सलाइवा निकालेगा। सलाइवरी ग्लैंड्स होते हैं इनके अंदर, क्या होता है, जैसे हमारे यहां पर थूक निकलती है ना, वैसे सलाइवा निकलता है उसके अंदर, इसके अंदर भी क्या होता है, सलाइवरी ग्लैंड होते हैं। और सलाइवरी ग्लैंड से ये सिल्क निकालता है। सिल्क मतलब क्या? रेशीम धागा जो म्हणतो ना आपण, रेशीम धागा, बरोबर आहे, सिल्क. तो सिल्क हा काय करतो, बाहेर काढतो माउथ मधनं, सलायवरी ग्लँड मधनं, आणि स्वतःभोवती असं गुड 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 पूर्णपणे काय करतो, असं गुंडाळून घेतो स्वतःला, ठीक आहे, स्वतःला गुंडाळून घेतो आणि एक स्ट्रक्चर फॉर्म होतो. अशा प्रकारे काय होतं, याच्यामध्ये एक स्ट्रक्चर फॉर्म होतो. याला काय म्हणायचं? ककून. याला काय म्हणायचं? ककून, बरोबर आहे. अशा प्रकारे ककून फॉर्म होतो. आता या ककूनच्या अवतीभोवती काय, पूर्णच्या पूर्ण सिल्क आहे, आपला सिल्क फायबर आहे, बरोबर आहे, आपल्याला पाहिजे रेशीम धागा आहे, बरोबर आहे. ओके, सो <clears throat> क्या हो रहा है, क्या हो रहा है, मेल और फीमेल जो है यहां पर उन्होंने क्या कर दिया, रिप्रोडक्शन कर दिया. फीमेल ने बहुत सारे हजारों के संख्या, संख्या में क्या कर दिया, उन्होंने अंडे डाल दिए. अब ये अंडे फूटेंगे. अब फूटेंगे कैसे, इनको इंक्यूबेट करना पड़ेगा, इनको एक पर्टिकुलर टेम्परेचर देना पड़ेगा. अब जब ये टेम्परेचर मिलेगा, ये टेम्परेचर मिलने के बाद ये फूट जाएंगे और लार्वा निकलेगा. लार्वा क्या करेगा भाई, 15 से 17 दिन के लिए सिर्फ और सिर्फ खाता रहेगा, खाता रहेगा, कुछ काम नहीं, बस खाओ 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 खाओ, और इतना खा लेगा, इतना खा लेगा, फिर जाकर एक ब्रांच के ऊपर जाकर ऐसे आराम से लेट जाएगा. फिर लेटने के बाद क्या करेगा, ये खुद के ही ऊपर ऐसे यहां पर सलाइवरी ग्लैंड से क्या करेगा, ये क्या करेगा, सलाइवरी ग्लैंड से जो है फायबर निकालते रहेगा, जिसको हम कहते हैं सिल्क फायबर, ठीक आहे, रेशीम धागा. आणि तो फायबर जो असतो तो स्वतःभोवतीच गुंडाळून घेतो, स्वतःभोवतीच काय करणार, गुंडाळून घेणार आणि पूर्ण एक स्ट्रक्चर बनणार. तो कसा म्हणजे त्याला म्हणतात ककून.
अशा प्रकारे ककून. आणि या ककूनच्या आतमध्ये काय आहे, याच्यामध्ये ककूनच्या आतमध्ये तो लार्वा प्रेझेंट आहे, त्याला काय म्हणायचं? नंतर तो ककूनच्या आतमध्ये जेव्हा जातो त्याला काय म्हणायचं? प्युपा. त्याला काय म्हणायचं? प्युपा. बघा पी यू पी ए, हा काय ककून आहे आणि ककूनच्या आतमध्ये काय आपला प्युपा आहे. ओके, बघा काय केलं, अंड्याला इन्क्युबेशन द्या, लार्वा बनेल, लार्वा काय करेल, स्वतःभोवती जो आहे फायबर गुंडाळत जाईल आणि काय बनणार? ककून. बरोबर है. अब देखो भाई, अब देखो तो हमने क्या किया, हमने एक चीज कर दी. अब चीज कैसे कर दी, सबसे पहले ये देखते हैं, silkworm feed on mulberry plant. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, किस प्लांट के ऊपर जीता है वो? वो जीता है भाई हमारे मलबेरी प्लांट के ऊपर. ये बात सबको क्लियर है? चलो भाई बहुत बढ़िया. Okay, silk is release from the, silk is release from the salivary gland. तो कहां से सलाइवर निकल, मतलब वो सिल्क कहां से निकलता है भाई? सलाइवरी ग्लैंड. तो ये भी पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, salivary gland. And, and its larva spin it around itself to form the cocoon. तो जब ये सलाइवरी ग्लैंड के ऊपर, सलाइवरी ग्लैंड से जब फाइबर निकालेगा, खुद के ऊपर लपेट देगा, तो स्ट्रक्चर क्या बनेगा? ककून बनेगा. और ककून दिखता कैसे मेरे प्यारे बच्चों? ये कुछ इस तरह से हमें ककून दिखने को मिलता है. ठीक है, इतनी बात सबको क्लियर है, इतनी बात सबको क्लियर है. तो हमें पता है कि अगर नेचुरली इनको देखा जाए तो क्या करेगा, पहले इनको इंक्यूबेशन देना पड़ेगा. तो इंक्यूबेशन के लिए बहुत टाइम लग जाएगा, 3 से 4 दिन लग जाएंगे. ठीक है, उनको प्रॉपर टेम्परेचर दो. उसके बाद ये जो है इनको पहले पत्ते ढूंढने पड़ेंगे कि पत्ते कहां पर है, पत्ते कहां पर है, पत्ते को ऊपर वो ढूंढने के बाद क्या करेंगे, वो पत्ते ढूंढने के बाद उनको खाना स्टार्ट करेंगे. तो क्यों ना मैं एक टेक्निक कर लूं. अब टेक्निक कैसे कर लूं भाई, इन कीड़ों को, ये जो अंडे हैं इनको लेके आऊं, बराबर है, उन अंडे को लेके आओ. देखो यहां पर जो मलबेरी लीव्स है ना, उसके ऊपर यहां पर देखो, यहां पर एक कीड़ा है. अरे ये क्या हो गया भाई, यहां पर एक कीड़ा है, यहां पर एक कीड़ा है, यहां पर एक कीड़ा है, यहां पर एक कीड़ा है. ये क्या कर रहे हैं, पूरे के पूरे खा रहे हैं उस प्लांट को. अब देखो, तो क्यों ना मैं इनको मतलब, अ, जो रिप्रोडक्शन कर रहे हैं इनको रिप्रोडक्शन करने दो, मेल और फीमेल को रिप्रोडक्शन कर दो, मुझे थाउजेंड्स ऑफ नंबर ऑफ क्या मिल जाएंगे, मुझे एग मिल जाएंगे. तो क्यों ना मैं इन एग को खुद से ही टेम्परेचर दे दूं. जैसे इनको टेम्परेचर कुछ एक पर्टिकुलर, अ, मतलब जो फिक्स ना क्या होगा, इनको टेम्परेचर लगता होगा, तो ये टेम्परेचर मैं खुद दे दूं आर्टिफिशियली. यहां पर क्या हो रहा है, नेचुरली मिल रहा है और नेचुरली मिलने के बाद लार्वा बन रहे हैं, तो क्यों ना मैं उनको आर्टिफिशियली दे दूं, खुद ही वहां पर क्या कर लूं, कूलर लगा दूं, या फिर खुद ही वहां पर क्या करूं, मतलब गर्म वरम कर दूं, कुछ हॉट टेम्परेचर दे दूं या कोल्ड टेम्परेचर दे दूं. तो इसकी वजह से क्या हो जाएगा, ये जो अंडे हैं उनको जो टाइम लग रहा था 3 से 5 दिन फूटने को, तो वो जल्दी से फूट जाएंगे. अब जैसे ही फूटे भाई, तो मैं क्या कर लूंगा, वो लार्वा को लेके आऊंगा. तो पहले लार्वा क्या करते थे, इधर उधर घूमते थे, पत्ता कहां पर है, पत्ता कहां पर है, पत्ता कहां पर है. इससे अच्छा सीधा मैं उनको पत्तों पे लेकर जाऊं. तो ये देखो यहां पर लीव्स होते और लीव्स के ऊपर क्या किया जाता है, उनको सीधा डाल दिया जाता है. तो ये पत्तों के ऊपर गिरेंगे सीधा, पत्ते पटापट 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 खा लेंगे.
फिर क्या कर लें, जो फुल्ली ग्रोन, जो यहां पर दिख रहा है कीड़ा, देखो फुल्ली ग्रोन है ये, ये पूरा का पूरा बढ़ चुका है, बड़ा बड़ा एकदम बड़ा लेवल का क्या बन गया, इस तरह से ये क्या बन गया, ये पूरा का पूरा लार्वा बन गया। फिर मैं क्या करूंगा कि इनको क्या करना पड़ेगा, नेचुरली अगर देखा तो ब्रांचेस देखेंगे, ब्रांचेस किधर है किधर है किधर है, फिर वहां पर जाके बैठेंगे, खुद को सेटल करेंगे, फिर वो क्या करेंगे, ककून बनाना स्टार्ट कर देंगे। तो इससे अच्छा मैं खुद ही यहां से इनको उठा लूं, सीधा एक रैक बनाऊंगा, उस रैक के ऊपर रख दूंगा, तो इनको ब्रांचेस ढूंढने की जरूरत पड़ेगी क्या? नहीं पड़ेगी। मतलब क्या कर रहा हूं, टाइम यहां पर बचा रहा हूं, कम टाइम में ज्यादा से ज्यादा काम निकाल रहा हूं, ठीक है। फिर ये क्या करेंगे, खुद के ऊपर ऐसे गोल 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 क्या बनेंगे, सिल्क जो है लपेटे जाएंगे, लपेटे जाएंगे, लपेटे जाएंगे और पूरा का पूरा ककून बन जाएगा, ठीक है। अब ककून बन जाएगा। अब ककून के अंदर ये क्या होता है, ये जो लार्वा है ना, ये लार्वा प्यूपा में कन्वर्ट हो जाता है, मैंने बताया था यहां पर प्यूपा में कन्वर्ट हो जाता है। अब ये प्यूपा से ये अडल्ट बनेगा, प्यूपा से ये अडल्ट बनेगा। अडल्ट मतलब क्या, उसको विंग विंग सब हो गए। तो ये क्या करता है, इस ककून को तोड़कर ऐसे बाहर निकल जाता है और उड़ने लगता है। तो मुझे बताओ, अब ये ककून जो बना है एक कंटिन्यूअस धागे से बना है, एक कंटिन्यूअस धागा खुद के ऊपर लपेटा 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 लपेटा। अब ये कंटिन्यूअस अगर धागा मिलेगा मुझे तो बहुत लंबा सिल्क मेरा फाइबर मिलेगा, तो बहुत अच्छी क्वालिटी का बनेगा। लेकिन समझ लो, इस अगर ककून को, इस अगर ककून को बीच में से जो लार्वा ऐसे तोड़कर भागेगा तो जो ये कंटिन्यूअस फायबर था वो ब्रेक हो जाएगा, बरोबर आहे। या ककून मध्ये काय होतं, कंटिन्यू फायबर होता, रेशीम धागा होता, कंटिन्यू होता, पण लंबाच्या लंबा असा होता। पण मला सांगा, त्याला जर कोणीतरी मधामधून जर आतमध्ये असेल आणि त्याला वर तोडून जर निघला तर ऑब्वियस आहे की हा जो ककून मधला जो तो धागा आहे तो कसा असणार, तो काय होणार, तो तुटून जाणार, मधामध्ये तुकडे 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 होणार, मग त्यांची क्वालिटी कशी होणार, कमी होऊन जाणार। सो इससे अच्छा हम क्या करेंगे, ये जो ककून बना है ना, जो हमने आर्टिफिशियल उनको जगह दी बनने के लिए, फिर हम क्या करेंगे, ये <clears throat> दस दिन लगाते, मतलब ये निकलने के पहले, ये निकलने के पहले ये ककून पूरा का पूरा रेडी हो जाएगा। ये निकलने के पहले इन ककून को हम निकाल लेंगे और गर्म पानी में क्या कर देंगे, इसको हम उबाल लेंगे, बॉईल कर लेंगे। अब बॉइलिंग करने की वजह से क्या होगा, उसके अंदर का जो लार्वा है ना, वो लार्वा मर जाएगा। तो लार्वा मर जाएगा तो वो प्यूपा में कन्वर्ट नहीं होगा, प्यूपा में कन्वर्ट नहीं होगा तो वो बाहर नहीं निकलेगा, सिंपल सी बात है। फिर हमने क्या कर दिया, ये ककून उठाया, इसको हमने बॉईल कर दिया, बॉईल करने की वजह से वो लार्वा मर गया और जो हमारा जो थ्रेड था, हमारा जो सिल्क तो फाइबर था, वो भी क्या हो जाएगा, ऐसे सेपरेट सेपरेट हो जाएगा। फिर हम क्या करेंगे, इसको मतलब इसको जो है मशीन के हेल्प से जो है ना, इसको पूरे के पूरा निकाल लेंगे बाहर, ठीक है। इस मशीन के हेल्प से एक एक फाइबर को ऐसे बाहर निकालेंगे, उसके ऊपर प्रोसेसिंग करेंगे, फिर उसको क्या करेंगे, हम बाहर बाजार में उसको बेच देंगे, तो पैसा मिल गया। तो हमने क्या कर दिया, जो टाइम पीरियड था उस टाइम पीरियड को हमने कम कर दिया और ज्यादा अच्छा क्वालिटी का हमने क्या कर दिया, वहां पर सिल्क बना दिया। तो इस तरह से सिल्कवर्म जो है बेनिफिशियल होता है और सिल्कवर्म इस तरह से फंक्शन करता है, ठीक है। अगर कभी बारा, बारामती में गए तो बारामती में वहां पर एक सिल्कवर्म कल्चर का पूरा का पूरा वहां पर रखा है, आप वहां पर जाकर देख भी सकते हो अगर आप बारामती से हो तो, या फिर जाना कभी चाहते हो तो, ठीक है। तो बच्चा लोग, इस तरह से हमने बायो का सिलेबस पूरी तरह से खत्म कर दिया है, पूर्णपणे संपलेला आहे। हा लास्ट लेक्चर होता। आय होप की तुम्हाला हा लास्ट लेक्चर समजला, समजला असेल, एकदम क्रिस्टल क्लिअर समजला असेल, ठीक आहे। आणि नाही समजला कमेंट सेक्शनमध्ये विचारा, मी तुम्हाला आन्सर देऊन देणार, ठीक आहे। आणि आम्ही तुम्हाला कुठेही सोडून जाणार नाही आहोत, भलेचे बायोचा विषय, अ, आपला जो, अ, सिलेबस संपला असेल पण कुठंच जाणार नाही। आम्ही नवीन नवीन तुमच्यासाठी प्लॅन करत आहे आणि तुमचा नाइन्थ क्लास जो आहे तो एकदम स्ट्रॉंग बनवणार आहोत. तुमचं कारण फाउंडेशन है, ऑब्वियस है, फाउंडेशन को हम अच्छी तरह से क्या आपका मतलब जो है पूरी तरह से हम उसको प्रिपेयर करेंगे आपके लिए और आपका फाउंडेशन एकदम स्ट्रांग बनाएंगे ताकि आपकी जो बिल्डिंग है वो बहुत ऊंची बनी रहे, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं अब नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए नमस्कार मंडळी, धन्यवाद।